Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस Video से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, class 8 Civics का chapter why do we need a parliament. दो चैप्टर्स हम कंप्लीट कर चुके हैं, मतलब पहली यूनिट हमारी कंप्लीट हो चुकी है जिसमें हमने क्या देखा, जिसमें हमने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, सेक्युलरिज्म, इन चीजों के बारे में पढ़ा था। अब एक नई चीज आती है, पार्लियामेंट के बारे में आता है। अब एक बेसिक आइडिया तो मैं आप लोगों को दे चुका था कि पार्लियामेंट क्या होती है, क्या होती है पार्लियामेंट बताइए। हमने जब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ा था तो उसमें समझा था कि एग्जीक्यूटिव होते हैं, लेजिस्लेचर होता है, जुडिशरी होता है, ठीक है। तो जो लेजिस्लेचर वाला पार्ट होता है हमारा, वो क्या होता है, जो लेजिस्लेचर वाला पार्ट होता है वो पार्लियामेंट का पार्ट हो गया। तो अब हम क्या करने वाले हैं इस Video में, उन्हीं सारी चीजों को देखेंगे। सबसे पहले सवाल ये उठता है, जैसे अगर आप हेडिंग पे ही जाते हो, ठीक है, starting with the heading of the chapter only, why do we need a parliament. एक पार्लियामेंट की जरूरत क्यों होती है हमें? पार्लियामेंट की जरूरत इसलिए होती है क्योंकि पार्लियामेंट लोगों को रिप्रेजेंट करती है। सही नहीं समझ में आया? समझाते हैं। जैसे पार्लियामेंट में कौन होते हैं? मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं, ठीक। अब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कौन है? वो आपके और मेरे रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, मतलब हमने उन्हें वोट दिया है और वो पार्लियामेंट में गए हैं। तो पार्लियामेंट में किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं? हमें रिप्रेजेंट कर रहे हैं। हमें रिप्रेजेंट कर रहे हैं मतलब देश को रिप्रेजेंट कर रहे हैं ना। तो इस सेंस में पार्लियामेंट बहुत इंपॉर्टेंट या फिर कह सकते हैं सबसे पावरफुल अथॉरिटी होना चाहिए। क्यों? क्योंकि parliament is directly representing the people, the citizen of the country. आया समझ में? तो जैसे ये पार्लियामेंट है हमारी, why do we need a parliament? It shows the idea of people's participation in decision making. People's participation in decision making, अगर इस, इस शब्द को अगर आप समझते हैं, people's participation in decision making, तो क्या समझ में आया कि पार्लियामेंट में जो लोग हैं वो डिसीजन लेते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट डिसीजन लेते हैं। जैसे सेशन चलता है पार्लियामेंट का तो आप देखते हैं वो लड़ते हैं, झगड़ते हैं, डिसीजन लेते हैं, सारी चीजें करते हैं। तो वो किसके बिहाफ पे कर रहे हैं? लेकिन ये लोगों के बिहाफ पे, मतलब पीपल्स पार्टिसिपेशन हो रहा है यहाँ पे। पीपल्स पार्टिसिपेशन कैसा हो रहा है? मतलब आप खुद पार्लियामेंट में नहीं जा रहे हो, लेकिन आपने जिन रिप्रेजेंटेटिव्स को चूज किया है वो आपके बिहाफ पे क्या कर रहे हैं, पार्लियामेंट में जा रहे हैं, वहां जाकर डिसीजन ले रहे हैं। तो इस सेंस में क्या है, पार्लियामेंट जो है ये people's participation in decision making का नोशन एक्सप्रेस करती है। वो ये आइडिया दिखाती है कि हाँ पार्लियामेंट जो है वो लोगों के द्वारा चुना गया एक इंस्टीट्यूशन है, ठीक है। तो इस सेंस में it is the spirit of democracy. और अगर हम डेमोक्रेसी की बात करते हैं तो डेमोक्रेसी का मतलब क्या है? देखो, democracy resides in the people. जो जनता होती है ना, जनता ही डेमोक्रेसी होती है एक तरह से, कि जितना ज्यादा आप क्या करोगे, लोगों को इन्वॉल्व करोगे, उतनी आपकी डेमोक्रेसी सक्सेसफुल होगी। तो वही चीज यहां पे देखने को मिल रही है कि पार्लियामेंट डेमोक्रेसी की स्पिरिट को दर्शाती है कि हाँ, अगर आप बोल रहे हो कि आपकी कंट्री डेमोक्रेटिक है तो लोगों का हक होना चाहिए डिसीजन में, ठीक है। और लोगों का हक यहां पर देखने को मिलता है पार्लियामेंट में। क्यों? क्योंकि लोग डायरेक्टली इनडायरेक्टली क्या करते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं डिसीजन मेकिंग में। तो parliament express the spirit of democracy.
आया समझ में? तो ये एक बेसिक आइडिया है पार्लियामेंट के बारे में और इसीलिए हम पार्लियामेंट को इंपॉर्टेंस देते हैं, इसीलिए हमें पार्लियामेंट की जरूरत होती है। क्यों? क्योंकि पार्लियामेंट के थ्रू लोग डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में पार्टिसिपेट करते हैं। पार्लियामेंट जो है वो डेमोक्रेसी की स्पिरिट को दर्शाती है। आया समझ में? क्लियर है। अब देखो, अब इस चैप्टर में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं हम। तो what we are going to study in this chapter, सबसे पहली चीज role of people and their participation, why should they decide. ये इंपॉर्टेंट चीज है कि हम अगर पढ़ेंगे पार्लियामेंट में, मतलब इस चैप्टर में why do we need parliament में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज जब हम बात कर रहे हैं पार्लियामेंट लोगों की होती है, लोगों के आइडिया को एक्सप्रेस करती है, लोगों का पार्टिसिपेशन इंश्योर करती है डिसीजन मेकिंग में, तो हम वही ये पढ़ने वाले हैं। क्या कि लोगों का रोल क्या है पार्लियामेंट में, लोग किस तरह से एक डेमोक्रेसी में इंपॉर्टेंट होते हैं, तो role of people and their participation, वो किस तरह से पार्टिसिपेट करते हैं, why should they decide, और लोग ही क्यों डिसाइड करें, जो सिटीजन्स हैं, जो जनता है, वही क्यों डिसाइड करें। तो ऐसे कुछ कोर, अ, क्वेश्चंस हैं जिन्हें हम डिस्कस करने वाले हैं इस चैप्टर में। फिर पढ़ेंगे रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द पीपल, ठीक है। अब क्या यहाँ पे पीप-, अ, जो रोल ऑफ पीपल है या फिर उनका पार्टिसिपेशन या फिर उन्होंने क्यों डिसाइड किया वो तो समझ लेंगे हम। फिर हम देखेंगे कि वो जो जिसे चूज कर रहे हैं, जो उनके रिप्रेजेंटेटिव्स बन के जा रहे हैं, वो कौन होते हैं। तो रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द पीपल एक हेडिंग होगी हमारी। सारी बुक में जो जो हेडिंग्स दी है सारी चीजें कवर करेंगे हम और उससे एक्स्ट्रा भी पढ़ लेंगे। तो representatives of the people complete करेंगे। फिर हम पार्लियामेंट को इन डेप्थ समझेंगे, पार्लियामेंट के कौन कौन से हाउसेज होते हैं, पार्लियामेंट में क्या होता है, functions, people in the parliament, कौन लोग होते हैं पार्लियामेंट में, ये सारी चीजें। तो, uh, this is going to be a basic theme of our chapter. आया समझ में? इंटरेस्टिंग चैप्टर है ये। इंटरेस्टिंग चैप्टर किस सेंस में है? इंटरेस्टिंग चैप्टर इस सेंस में कि अब आपको इंस्टीट्यूशन समझ आएंगे। अगर आपको ध्यान हो तो आपने सिक्स्थ और सेवंथ क्लास में, अ, लोकल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट के बारे में पढ़ चुके हैं। अभी अब हम क्या करेंगे, अब नेशनल गवर्नमेंट के बारे में। देखो जैसे कंट्री है ना पूरा, तो कंट्री में क्या होता है कि स्टेट होता है, स्टेट के अंदर क्या होता है, डिस्ट्रिक्ट होता है। तो अगर आपको ध्यान हो तो आपने सिक्स्थ क्लास में क्या पढ़ा था, सिक्स्थ क्लास में आपने पंचायती राज इंस्टीट्यूशन वगैरह ये सारी चीजें पढ़ ली थी। सेवंथ क्लास में आपने state legislative assembly, MP, MLA क्या होते हैं, member of parliament, chief minister वगैरह, ये सारा सब कुछ देखा था। अब हम क्या देखेंगे, अब हम सेंट्रल लेवल पे देखेंगे, मतलब जो कंट्री में दिल्ली में पार्लियामेंट है ना, अ, प्राइम मिनिस्टर वाली, तो समझाने के लिए कह रहा हूं प्राइम मिनिस्टर वाली, तो उस सेंस में क्या करेंगे, अब हम देखेंगे कि अब हम सेंट्रल लेवल पे कैसे काम होता है, कैसे इलेक्शन होते हैं, अ, कौन क्या कहलाता है, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली कहलाते हैं या मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कहलाते हैं, इस तरह के जितने भी डाउट है आपके सारे क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, तो अब एट्थ क्लास में हम ये सारी चीजें पढ़ने वाले हैं, इंटरेस्टिंग होने वाला है। इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com.
मिलते हैं नेक्स्ट Video में, चैप्टर के अलग-अलग टॉपिक्स को स्टार्ट करेंगे। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस Video में हम पढ़ेंगे why should people decide, क्या डिसाइड करना चाहिए। देखिए, पिछले Video में मैंने आपको एक इंट्रोडक्शन दिया था। इंट्रोडक्शन में क्या बताए थे बेसिक पॉइंट्स? बेसिक पॉइंट्स ये बताए थे कि parliament express the notion of people, ठीक है, वो लोगों के आइडिया को एक्सप्रेस करती है पार्लियामेंट, ठीक है। अब सवाल ये आता है कि लोगों के आइडिया को एक्सप्रेस क्यों करवाना है, why should people decide, लोग क्यों सेलेक्ट करें कि पार्लियामेंट में कौन जाएगा कौन नहीं जाएगा। आया समझ में? तो मतलब इन जनरल अगर एक क्वेश्चन पूछा जाए कि डेमोक्रेसी में आप लोगों को एम्पावर क्यों करते हो, तो इसका अगर टॉपिक से बाहर जाकर आंसर दे तो डेमोक्रेसी में लोगों को एम्पावर इसलिए करना है क्योंकि हम पीपल सेंट्रिक गवर्नमेंट बनाना चाहते हैं। हम ये चाहते हैं कि देश जो है वो किसी एक राजा या फिर किसी एक ग्रुप के द्वारा ना चले, ना किसी एक लीडर के द्वारा चले डिक्टेटर की तरह। देश कैसे चलना चाहिए? देश चलना चाहिए एक तरह से लोगों के द्वारा। तो उस सेंस में हम लोगों को इतना ज्यादा एम्पावर करते हैं, सिटीजन्स को इतना एम्पावर करते हैं। अब सवाल ये आता है कि हमने सारी राइट्स सिटीजन्स को क्यों देके रखी है, why should people decide all the things? तो उसका एक एक्सप्लेनेशन समझते हैं। देखो, इंडिया है, इंडियन नेशनल मूवमेंट था, मतलब कि हमने हमारे देश को आजाद बनाने के लिए, हमने हमारे देश को, हमारे देश की इंडिपेंडेंस को इंश्योर करने के लिए क्या किया, एक लंबा स्ट्रगल किया था। किस फॉर्म में? इंडियन नेशनल मूवमेंट के फॉर्म में। तो अगर आप जैसे ध्यान देंगे तो अभी हिस्ट्री में पढ़ने वाले हैं अब ये सारी चीजें कि 1857 से रिवॉल्ट स्टार्ट हुआ था, ठीक है। मतलब बात की जाए संघर्ष तो बहुत पहले से स्टार्ट हो गया था। एटीन सेवन, 1857 में पहली बार रिवॉल्ट हुआ, 1857 का रिवॉल्ट। फिर उसके बाद से धीरे धीरे कैसे चीजें इवॉल्व होते गई, धीरे धीरे चीजें इवॉल्व होते गई और 1947, 90 साल लग गए आजादी मिलते मिलते। तो इतने टाइम पीरियड तक हमने क्या किया, स्ट्रगल किया है। अब इतने टाइम पीरियड तक स्ट्रगल किया है तो उसमें हमने बहुत सारी चीजें सीखी होगी। आजादी ऐसे थोड़ी ना मिली है कि रात में सब सोए थे, सुबह अगले दिन उठे और बोल दिया चलो आजादी मिल गई है। एक लंबा स्ट्रगल रहा है, उसके पीछे लाखों लोगों की जानें गई हैं, लाखों लोगों ने अपना टाइम दिया है, लाखों लोगों ने अपना करियर दे दिया है आजादी को पाने के लिए। तो उस सेंस में क्या है कि इंडियन नेशनल मूवमेंट में सिर्फ आजादी नहीं मिली, इंडियन नेशनल मूवमेंट से हमें बहुत सारे आइडियाज सीखे हमने, इंडियन नेशनल मूवमेंट से बहुत सारी चीजें इवॉल्व हुई हैं। तो इस सेंस में क्या है कि इंडियन नेशनल मूवमेंट एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है इंडियन हिस्ट्री का। तो इंडिया और इंडियन नेशनल मूवमेंट, अब हमने इंडियन नेशनल मूवमेंट से कुछ सीखा है, तो इंडियन नेशनल मूवमेंट से जो सीखा है हमने, learning from the past experiences and inspirations with the ideas such as freedom, equality and participation in decision making. तो अब जब हम संघर्ष कर रहे थे, किस चीज के लिए संघर्ष कर रहे थे? संघर्ष कर रहे थे आजादी पाने के लिए हम। तो जो आजादी मिली है हमें, उस आजादी में क्या है, उस आजादी में हम, हमें कुछ आइडियाज ने इंस्पायर किया है, ठीक है। तो हमारे जो पास्ट एक्सपीरियंसेस थे उनसे हमने सीखा है। क्या पास्ट एक्सपीरियंसेस थे हमारे?
तो जैसे हमने ब्रिटिशर्स के सामने क्या देखा कि ब्रिटिशर्स अपने आप को क्या करके रखते थे, ऊपर कंसीडर करते थे, इंडियंस को नीचे कंसीडर करते थे। तो उस दर्द को हमने सहा, हमने इक्वालिटी के आइडिया को सीखा। हमें आज़ादी नहीं होती थी किसी भी चीज़ को करने की, बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्टनेस होती थी, ब्रिटिश गवर्नमेंट जो रहती थी बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट रूल्स रेगुलेशन डालती थी। तो हमने फ्रीडम का टेस्ट वहां से सीखा कि नहीं, आज़ादी होना चाहिए। पार्टिसिपेशन इन डिसीजन मेकिंग मतलब क्या है कि पहले लोगों को डिसीजन मेकिंग में पार्टिसिपेट करने नहीं दिया जाता। जैसे आज हम देखते हैं कि आज क्या होता है, लोग वोट देते हैं, अपने लीडर्स चूज करते हैं। पहले ऐसा कुछ नहीं रहता था, कंपनी पहुंचाती थी। कंपनी मतलब कौन सी, यहाँ आज जो हमारी कंपनी चलती है नहीं, जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी रूल कर रही थी ना इंडिया पे, तो ब्रिटेन से ही डिसाइड कर दिया जाता था कौन लीडर बन के जाएगा, कौन गवर्नर जनरल बन के जाएगा। तो इस तरह से क्या था कि स्ट्रिक्टनेस थी बहुत ज्यादा, लोगों का, लोगों को इंक्लूड नहीं किया जाता था डिसीजन मेकिंग में, इन मतलब तमाम तरह की समस्याएं थी। तो इन समस्याओं से हमने क्या किया, इन समस्याओं से हमने सीखा है, सीखा है जब हम स्ट्रगल कर रहे थे इंडियन नेशनल मूवमेंट के टाइम पे, जब हम स्ट्रगल कर रहे थे आजादी के लिए, तो उस आजादी के स्ट्रगल में हमने हमारे पास्ट एक्सपीरियंसेस से हमने कुछ इंस्पिरेशंस गेन की और इन सारी चीजों से हमने सीखा कि आइडियाज होना चाहिए, जैसे freedom, equality, participation in decision making. तो these ideas should be cherished, in ideas को चेरिश किया जाना चाहिए। इन आइडियाज को क्या किया जाना चाहिए कि हमारा देश कल को अगर आजाद होगा तो इन आइडियाज को हमें रिस्पेक्ट करना चाहिए। तो हमें एक बेसिक नोशन उस समय पे ही समझ आ गया था कि हमें करना क्या है, कैसे करना है। ठीक, फिर क्या होता है, Indian Indian National Congress demanded for the elected member in legislature far back in 1885। तो अगर हम बात की जाए कि इलेक्टेड लेजिस्लेचर क्या होता है, पहले वो समझाता हूं मैं आपको। इलेक्टेड लेजिस्लेचर मतलब क्या है, लेजिस्लेचर पता है आपको, लेजिस्लेचर मतलब होता है कि लॉ बनाने वाली जो बॉडी होती है, जैसे पार्लियामेंट हो गया, ठीक है, फिर स्टेट लेवल पे जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज हो जाती है, तो ये लॉ बनाएंगे हमारे लिए। अब जब ये लॉ बनाएंगे तो ये जो लॉ बना रहे हैं, ये लॉ बनाने वाले लोग कौन होना चाहिए, इलेक्टेड होना चाहिए। तो अब समझो क्या स्टेटमेंट है, ये बाकी सब मिटा देते हैं, ठीक है। अब स्टेटमेंट को समझो, इंडियन नेशनल कांग्रेस डिमांडेड, तो जो इंडियन नेशनल कांग्रेस कब बनी थी, 1885 में बन गई थी। 1885 में जो आज कांग्रेस पार्टी है इसकी रूट्स कहां है पता है, 1885 में बनी थी ये। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस जो थी, तो इंडियन नेशनल कांग्रेस ने डिमांड करी, क्या डिमांड करी, demanded for elected members in legislature. तो जो लेजिस्लेचर में मेंबर होंगे, जो लॉ बनाने वाली बॉडी होगी, तो ब्रिटिशर्स उस समय पे क्या करते थे, अपने हिसाब से लॉ बना लेते थे और जो भी लोग लॉ बनाने के लिए रखे जाते थे वो लोग इलेक्टेड नहीं होते थे। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस तब से ही डिमांड कर रही थी कि लॉ बनाने वाली जो बॉडी रहे, जो लेजिस्लेचर रहे, तो जो मेंबर्स रहे वो इलेक्टेड होना चाहिए, ठीक है, इलेक्टेड होना चाहिए। और ये कब से डिमांड कर रही थी, फार बैक इन 1885, जब से कांग्रेस बनी थी तब से इस चीज की डिमांड कर रही थी कि इलेक्टेड मेंबर होना चाहिए लेजिस्लेचर में, ठीक है। अब ब्रिटिशर्स थे तो हमने आपको बताया कि फ्रीडम नहीं थी, इक्वालिटी नहीं थी, तो इस तरह से हम इन आइडियाज के लिए तरसते थे। तो उन्होंने आपने आपको लगता है क्या कि हमें बोल दिया होगा, अलाउ कर दिया होगा, हाँ ठीक है, आप बोल रहे हैं कि इलेक्टेड लेजिस्लेचर असेंबली होना चाहिए, तो elected members of legislative assembly मिल जाएंगे आपको, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। तो कांग्रेस ने काफी समय तक हमारी डिमांड को क्या करते रहे, टालते रहे कि नहीं हम नहीं देंगे आपको, इलेक्टेड मेंबर्स नहीं होंगे लेजिस्लेचर में। इस तरह से चीजें क्या होती रही, इस तरह से चीजें डिले होती रही। फिर क्या होता है, फिर some elected representative was allowed through government of India act 1909। तो लेकिन कंटिन्यूसली जब आप डिमांड करते हो, आप प्रेशर बनाते हो ब्रिटिशर्स के ऊपर, तो इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेशर के कारण क्या है कि कुछ इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव, सम लिखा है आगे, ठीक है, some elected representative was allowed through elected representation आना चाहिए यहाँ पे, ठीक है, elected representation, some elected representation was allowed through government of India act 1909। ये इंपॉर्टेंट चीज है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 क्या है। तो ब्रिटिशर्स क्या करते थे, वो समय समय पे एक्ट लाते थे, समय समय पे एक लॉ लाते थे, जैसे 1909 में आएगा, 1919 में आएगा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 होगा। तो ऐसे टाइम टाइम पीरियड पे क्या लाते थे, लॉज लाते थे कुछ, तो उन लॉज के थ्रू वो कुछ ना कुछ चेंज लाते थे या फिर कुछ नया लेके आते थे। तो 1909 में उन्होंने एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट लाए थे, जिसके थ्रू उन्होंने क्या किया कि जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स की बात कर रहे थे, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेशन की बात कर रहे थे हम, तो वो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेशन दे दिया इंडिया को, ठीक है। अब आपको ऐसा लग रहा हो कि सभी लोगों को वोटिंग राइट मिल गया होगा, तो जी नहीं, सभी लोगों को वोटिंग राइट नहीं मिला। मैंने क्या लिखा है यहाँ पे, सम, मतलब कुछ ही लोगों को, तो but not all adults were given voting right. तो जो प्रॉपर्टीड मैन थे या फिर कह लीजिए कि जिन लोगों के पास में क्या थी, जो ट्रेड यूनियंस थी या फिर जो स्टूडेंट बॉडीज थी, उन लोगों को ही वोटिंग राइट मिले थे। हर एक इंसान को, हर नागरिक को वोटिंग राइट नहीं मिले थे। तो क्या हमारे लोग खुश होंगे क्या? क्यों? क्योंकि हम तो ये चाह रहे थे डिसीजन मेकिंग में पार्टिसिपेशन सभी का होना चाहिए, लेकिन ठीक है, कुछ ना होने से कुछ होना अच्छा है। तो ब्रिटिशर्स पहले कुछ नहीं दे रहे थे, अब उन्होंने कुछ इलेक्टेड रिप्रेजेंटेशन दे दिया है, तो हम उसमें खुश थे कि हाँ ठीक है, कुछ तो मिल गया, ठीक है। तो हमें कुछ इलेक्टेड रिप्रेजेंटेशन, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेशन मिला था किस एक्ट के through, government of India act 1909। तो ऐसे डिमांड समझते चलना कि इंडियन नेशनल मूवमेंट से हमने सीखा, हमने डिमांड रखी, फिर हमारी डिमांड इस एक्ट के थ्रू थोड़ी सी फुलफिल हुई है। लेकिन क्या होता है कि हमारे अंदर एक आइडिया तो शुरू से था हमारे नेशनलिस्ट लीडर के अंदर कि हमें चाहिए क्या, हमें चाहिए कि पूरी तरह से सभी को इलेक्टेड रिप्रेजेंटेशन मिलना चाहिए, ठीक है, irrespective of the caste, societal position, कि कोई अमीर है गरीब है कैसा भी हो, सभी को वोटिंग राइट मिलना चाहिए। तो but after independence there was no doubt left on the issue of giving voting right to all. मतलब आजादी के बाद में ऐसा कोई डाउट नहीं रह गया था कि वोटिंग राइट सभी को मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए। क्यों? क्योंकि हम स्ट्रगल देखते आए थे ना एक, तो एक आइडिया जो था, क्या आइडिया कि सभी को वोटिंग राइट मिलना चाहिए, इस आइडिया पे हमारे सारे नेशनलिस्ट लीडर्स, इस आइडिया पर हमारे जितने भी कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स थे, सभी लोग क्या थे, सभी लोग रेडी थे। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के बारे में बताया था ना, तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने इस आइडिया को बिना सोचे समझे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में अडॉप्ट किया कि यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजी होना चाहिए, मतलब independent India should Show the aspiration of freedom struggle. Aspiration of freedom struggle क्या है? मतलब जो हमारा फ्रीडम स्ट्रगल था उस समय पे जो आइडियाज को हमने चेरिश किया था, जिन आइडियाज से हम इंस्पायर हुए थे, कौन सा idea? Freedom, equality, participation in decision making. तो इन आइडियाज को तो शो करना ही चाहिए, ऐसा माना हमारे जितने भी कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स थे या फिर आजादी के बाद में जब कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जा रहा था तो उसमें यह कंसीडर किया गया कि independent India should show the aspiration of freedom struggle, और उसी बेसिस पे एक एस्पिरेशन हमारा यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजी का था। ये समझाता हूं क्या है यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजी। मतलब क्या है कि फ्रेंचाइजी यानी वोटिंग राइट होता है, तो जितने भी अडल्ट हैं अठारह से ऊपर है, सभी को क्या मिलना चाहिए? वोटिंग राइट मिलना चाहिए। तो ये यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजी होता है, ठीक है। इसमें बहुत सारे चेंजेस रहते हैं, लेकिन आप अभी इतना समझ लो कि यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजी जो है तो ये अठारह से ऊपर जितने भी लोग होते हैं हमारी कंट्री में, जैसे आज, ठीक है, आज के समय में क्या है कि अठारह से ऊपर जितने भी लोग हैं, चाहे वो किसी भी कास्ट से हो, चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो, चाहे किसी भी रिलीजन से हो, सभी को वोटिंग राइट दिया जाता है ना। तो ये आइडिया दर्शाता है क्या कि giving voting to voting rights to all, ठीक, ये इस आइडिया को एक्सप्रेस किया हमने। तो व्हाई शुड पीपल डिसाइड, तो उसके पीछे की पूरी कहानी मैंने आपको समझाई है क्या कि इन इंडिया पीपल या फिर constitution makers, nationalist leaders, they were inspired from the Indian national movement and they cherished the idea of equal voting right to all, ठीक है। अब उसके चलते क्या है कि they demanded during the time period of Britishers but it was not given in total. दिया था लेकिन कुछ ही दिया था, ठीक है, तो कुछ ही इलेक्टेड रिप्रेजेंटेशन दिया था। लेकिन जब आजादी मिली तो हमने इस आइडिया को बिना सोचे समझे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लाए। क्यों? क्योंकि ये आइडिया जो था तो this idea was the aspiration of freedom struggle, और इसीलिए हम आज भी इस चीज में विश्वास रखते हैं कि people should decide all things. एक तो डेमोक्रेसी की बेसिक स्पिरिट होती है कि लोग डिसाइड करें, और दूसरी चीज ये हमारा फ्रीडम स्ट्रगल का आइडिया है। मतलब कि जैसे अगर अभी आप आज पढ़ रहे हैं, ठीक है, आज आपका कुछ एक वो होगा एस्पिरेशन कि आप कल को जब बड़े हो जाएंगे, जब आपकी जॉब लग जाएगी, आप जब बिजनेस स्टार्ट कर लेंगे, आप जो भी करना चाहते हैं वो कर लेंगे, तो आप ये चीज करना चाहेंगे। जैसे किसी का सपना होगा कि वो पूरा वर्ल्ड टूर करना चाहता है, तो आपकी क्या है, वो आपकी एस्पिरेशन है, बेसिक एस्पिरेशन, फाउंडेशनल एस्पिरेशन है जो आपने बचपन में सोची थी, उसे आप पूरा करोगे ना कल को जब आप पोजीशन में जाओगे। तो वैसे ही यहाँ पे कि जो आइडिया हमारे इंडियन नेशनल कांग्रेस ने आजादी के समय पे देखा था, तो क्या है उस आइडिया को कॉन्स्टिट्यूशन में लाना, ये तो क्या हो गया, ये एक बेसिक नेसेसिटी हो गई थी कि ये तो करेंगे ही करेंगे। तो यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजी इस तरीके से लाए गए कि पीपल शुड डिसाइड, ठीक है, पीपल शुड डिसाइड या फिर people should have the power to make decisions that how the government at national level should be elected, how the government at state level should be elected. आ गया समझ में? तो ये इस सेंस में बात की गई थी कि लोगों को एम्पावर किया जाए, लोग डिसीजन मेकिंग में पार्टिसिपेट करें। इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website Brains dot com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आगे कंटिन्यू करेंगे चैप्टर को। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम देखेंगे पीपल एंड देयर रिप्रेजेंटेटिव्स। पिछले वीडियो में हमने क्या देखा था? पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था कि व्हाई शुड पीपल डिसाइड, लोगों को क्यों डिसाइड करना चाहिए। अब जब लोगों को डिसाइड करना चाहिए इस चीज पे हम एग्री हो गए थे, तो अब हम देखते हैं कि लोग कैसे डिसाइड करते हैं, या फिर कह लीजिए लोग किसे डिसाइड करते हैं। तो पीपल एंड देयर रिप्रेजेंटेटिव्स, उनके रिप्रेजेंटेटिव्स कौन होते हैं, इस चीज को हम क्या करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। People are supreme in democracy, no doubt. सबसे ज्यादा ऊपर कौन होता है, सबसे ज्यादा सुप्रीम कौन होता है, सबसे ज्यादा पावर किसके पास होती है डेमोक्रेसी में? लोगों के पास में। People are supreme in democracy. अब जब लोग सुप्रीम होते हैं डेमोक्रेसी में, तो उस सेंस में क्या है, उस सेंस में समझो यहाँ पे, therefore in a democracy the government as well as other public institution need to have the trust of citizens. देखो, आपने आम बोलचाल की भाषा में या फिर चुनाव के टाइम पे सारी चीजें सुनी होगी क्या, कि जनता जवाब देगी, या फिर कह सकते हैं कि जनता सब बता देगी कि किस जनता किसे चाहती है, जनता किसको राजा बनाना चाहती है, जनता किसको अपना नेता चुनना चाहती है। तो लोग क्या करते हैं, हम देखते हैं कि एक समय ऐसा आता है कि जब सारी चीजें क्या बताने लगते हैं कि सबसे ज्यादा पावरफुल कौन होता है, सबसे ज्यादा पावरफुल जनता होती है। ठीक है, तो वही चीज यहाँ पे भी बताई गई है कि हम बोल रहे हैं कि people are supreme in democracy. इसका मतलब क्या है कि जितने भी लीडर्स हैं, पॉलिटिकल पार्टीज हैं, पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस हैं, वो तब तक ही पावर में रह पाएंगे जब तक उन्हें क्या होगा, जब तक उनके पास में ट्रस्ट होगा। किसका ट्रस्ट होगा? जब तक उनके पास में ट्रस्ट होगा सिटीजन्स का, जब तक उनके पास जनता का ट्रस्ट होगा। आया समझ में? तो उस सेंस में क्या है, उस सेंस में आपको ये ध्यान देना होगा, इन चीजों पर फोकस करना होगा क्या, कि therefore in a democracy government as well as other public institutions need to have the trust of citizens. कि सिटीजन्स का ट्रस्ट है तभी गवर्नमेंट चल पाएगी, तभी क्या हो पाएगा, पब्लिक इंस्टीट्यूशंस चल पाएंगे। सोच लीजिए ना आप खुद कि अगर मान लो सिटीजन्स किसी पॉलिटिकल पार्टी में ट्रस्ट नहीं करते हैं, तो अगली बार चुनाव में अगर उसे वोट नहीं देंगे सिटीजन्स, तो जब सिटीजन्स वोट नहीं देंगे तो क्या वो पॉलिटिकल पार्टी जीत पाएगी? नहीं जीत पाएगी। तो वही चीज यहां पे बताई गई है क्या, कि people should have trust, sorry, public institutions, government, political parties, government officers, they should have the trust of citizens, they should have the trust of people. क्यों? क्योंकि उनके सपोर्ट के बिना, उनके ट्रस्ट के बिना वो ज्यादा लंबे समय तक सस्टेन नहीं कर पाएंगे। ठीक, तो इस सेंस में अगर हम ये भी कहें कि people is equal to government, कि यहाँ पे डेमोक्रेसी में क्या होता है, डेमोक्रेसी में जब आप पीपल को सुप्रीम बता रहे हो तो पीपल ही गवर्नमेंट होते हैं, जो सिटीजन्स होते हैं वही गवर्नमेंट होती है। अगर सिटीजन्स नहीं है, सब मतलब सिटीजन्स का सपोर्ट नहीं है, ट्रस्ट नहीं है, तो गवर्नमेंट भी नहीं होगी। ठीक है, तो ये एक बेसिक आइडिया हो गया, मतलब इतना सब कुछ समझाने के बाद में आपको इतनी चीज समझ में आ जाना चाहिए कि लोग जो है वही सब कुछ करते हैं डेमोक्रेसी में। अब सवाल ये आता है कि but how does the individual give approval to the government. हमें देखते हैं कि अगर लोग सब कुछ करते हैं तो लोग में तो आप भी आते हो, मैं भी आता हूं, आपका फ्रेंड भी आता है, मेरा फ्रेंड भी आता है, हम सभी लोग आ जाते हैं। सिटीजन्स में तो सारे लोग आ गए। अब क्या सारे लोग रोज पार्लियामेंट जाते हैं, पार्लियामेंट पार्लियामेंट में बैठ के डिसीजन लेते हैं क्या? नहीं। तो लोग जो है वो गवर्नमेंट को अप्रूवल कैसे देते हैं? हम बोल रहे हैं कि जनता, हमने क्या लिखा है यहाँ पे, people is equal to government. ठीक है, मान लिया people is equal to government, ये पूरी आर्ग्यूमेंट समझने के बाद में ये मान लिया हमने कि people is equal to government. लेकिन सवाल ये आता है अब कि people is equal to government, लेकिन how people give approval to the government, कि जो जनता है वो गवर्नमेंट को अप्रूवल कैसे देती है, वो गवर्नमेंट चलाती कैसे है? हम तो जाते नहीं कभी डिसीजन लेने, फिर हमारे आ, बोलते हैं कि हमारे बिहाफ पे कोई और डिसीजन ले लेगा, डिसीजन पीपल के द्वारा लिए जा रहा है, जनता जो भी कर रही है जनता कर रही है, तो ऐसा कैसे हो जाता है? तो उसके पीछे कारण समझो। देखो, लोग डायरेक्ट नहीं जा सकते, ये प्रैक्टिकली इंपॉसिबल है। क्यों? क्योंकि इतनी सारी जनता, 125 करोड़ लोग, 135 करोड़ लोग पार्लियामेंट में जाएंगे तो दिल्ली पूरा जाम हो जाएगा एक साथ इतने लोग चले गए तो। तो उस सेंस में क्या है, आपको ये ध्यान देना होगा कि लोग अपना अप्रूवल देते हैं, डायरेक्टली डायरेक्टली नहीं देते, इनडायरेक्टली देते हैं। कैसे? थ्रू इलेक्शंस। हम क्या करते हैं, इलेक्शंस में अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चूज करते हैं, पीपल एंड their representatives. आई कहानी समझ में? हम क्या करते हैं, इलेक्शंस में अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चूज करते हैं। कैसे? इलेक्शंस के थ्रू, मतलब वोट देते हैं। फिर वोट देने के बाद हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स जो रहते हैं, तो on our behalf they give approval to the government, हमारे बिहाफ पर वो अप्रूवल देते हैं गवर्नमेंट को। और इस सेंस में हम क्या कहते हैं, इस सेंस में हम कहते हैं कि trust of the people is, या फिर trust of the citizens is required, कि आपको जब तक जनता का सपोर्ट नहीं है, जनता का सपोर्ट किस फॉर्म में मिलेगा, इलेक्शन के फॉर्म में। इलेक्शन में हम अप्रूवल देते हैं गवर्नमेंट को और फिर वही गवर्नमेंट हमारे बिहाफ पे क्या करती है, डिसीजन लेती है। तो इस सेंस में कहा गया कि ट्रस्ट होना चाहिए सिटीजन्स का। People elect their representatives in the parliament, one group out of the representatives form the government majority. अब क्या होता है, इलेक्शंस होते हैं, इलेक्शंस में हम लोग क्या करते हैं, अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चूज करते हैं, अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चूज करते हैं, कैसे करते हैं कैसे नहीं करते हैं, सारी चीजें मैं आपको बताने वाला हूं, ठीक है। तो हम अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चूज करते हैं, हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स जो रहते हैं तो वो हमारे बिहाफ पर क्या करते हैं, हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स हमारे बिहाफ पर गवर्नमेंट बनाते हैं। गवर्नमेंट कैसे बनाएंगे, तो हमने सारे रिप्रेजेंटेटिव्स चूज करे। एग्जांपल देखो, जैसे कंट्री में क्या होता है, चुनाव हुए, कंट्री में चुनाव हुए, यहां से ये रिप्रेजेंटेटिव्स को चूज कर लिया हमने, मतलब ये एक रेड कलर के रिप्रेजेंटेटिव्स हो गए, ठीक है। अब आ, दूसरे रिप्रेजेंटेटिव्स जो हैं तो वो ये एक पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव हो गए, मतलब रेड, ठीक है। अब जो दूसरी पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव हैं तो वो ये ब्लू कलर में हो गए। तो अब ये पूरी कंट्री में चुनाव होने के बाद में हमने इतने लीडर्स को चूज किया है। अब इतने लीडर्स को चूज किया है, अब इतने लीडर्स को चूज करने के बाद में आप देखो रेड वाले रिप्रेजेंटेटिव्स कितने हैं, रेड वाले रिप्रेजेंटेटिव्स हैं सेवन, और ब्लू वाले रिप्रेजेंटेटिव्स कितने हैं, ये भी सेवन है, तो इनको एट कर देते हैं। अब मेजोरिटी में कौन आ गया, मेजोरिटी में अगर हम देखते हैं मेजोरिटी में ब्लू वाले रिप्रेजेंटेटिव्स हो गए। तो हमने क्या किया, इलेक्शंस के थ्रू, समझना इस चीज को, हमने इलेक्शंस के थ्रू हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स को चूज किया। अब क्या होता है, people elect their representatives in the parliament, लोगों ने अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चूज कर लिया। अब इन रिप्रेजेंटेटिव्स में से क्या हो गया, one group out of the representatives from the government majority party. तो अब जो ग्रुप मेजोरिटी में है, ठीक है, मेजोरिटी में ब्लू वाला ग्रुप है, तो ब्लू वाला ग्रुप क्या करेगा, वो गवर्नमेंट बनाएगा और वो हमारे बिहाफ पे फिर देश चलाएगा। आगे समझ में? तो इस तरह से क्या होता है कि लोग जो रहते हैं, लोग और उनके रिप्रेजेंटेटिव्स, तो यही डेमोक्रेसी का आइडिया होता है कि डेमोक्रेसी में सुप्रीम कौन होते हैं, पीपल, और पीपल सुप्रीम होने के साथ साथ में अब सवाल ये आता है कि सारे लोग तो लेकिन अप्रूवल दे नहीं पाते, तो वो अपना अप्रूवल कैसे देते हैं, इलेक्शंस के थ्रू। इलेक्शंस के थ्रू हम हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स को चूज करते हैं, कहां पर, पार्लियामेंट में। और उन रिप्रेजेंटेटिव्स के ग्रुप में से एक ग्रुप जो रहता है वो क्या करता है, गवर्नमेंट बनाता है, फॉर्म्स द गवर्नमेंट। वो एक ग्रुप कौन सा रहेगा, जिसके पास मेजोरिटी रहती है। सिंपल सी चीज है। अब हम आगे और इन डेप्थ में पढ़ते चलेंगे इन सारी चीजों को, ठीक है। मैं आगे आपको पार्लियामेंट समझाऊंगा पहले तो कि पार्लियामेंट में कौन-कौन से इंस्टीट्यूशंस होते हैं, जो आपको फोटोज दिए तो उससे क्या हो जाएगा, आपको क्लियर हो जाएगा अच्छा पार्लियामेंट कैसे काम करती है। फिर आगे और इन डेप्थ पढ़ते चलेंगे हम उस चीज को। इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnet brains dot com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnet brains डॉट कॉम पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnet brains dot com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे role of the parliament. Role of the parliament किस सेंस में? देखिए, पिछले वीडियो में हमने क्या डिस्कस किया, पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया पीपल एंड देयर रिप्रेजेंटेटिव। हमने देखा कि वो अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को कहां चूज करते हैं, अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चूज करते हैं पार्लियामेंट में, फिर वो गवर्नमेंट बनाती है, सारी चीजें होती है। तो बेसिकली हम कहां तक आ गए चैप्टर में, हमने मतलब ये देखा कि क्यों लोगों को डिसाइड करना चाहिए, व्हाई शुड पीपल डिसाइड। फिर हमने ये देखा कि पीपल और उनके रिप्रेजेंटेटिव्स में क्या रिलेशन है। In a democracy people are supreme, वो समझा हमने। और फिर देखा कि वो अपनी इस सुप्रीमेसी को कैसे एक्सरसाइज करते हैं, इलेक्शन के थ्रू। इलेक्शन के थ्रू वो पार्लियामेंट में अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चूज करते हैं। तो अब क्या समझना है, पार्लियामेंट समझना है, पार्लियामेंट का काम समझना है, पार्लियामेंट क्या है उसे समझना है। तो वो सारी चीजें हम क्या करने वाले हैं इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं। The parliament in our system has immense power. तो हमारे सिस्टम में जो पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट के पास में बहुत पावर होती है। क्यों बहुत पावर होती है? क्योंकि वहां पर जो लोग बैठे हैं वो जनता के द्वारा चुने गए हैं। मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था ना कि डेमोक्रेसी में अगर देखा जाए तो डेमोक्रेसी में क्या है, पीपल आर दी सुप्रीम, जो अभी पिछले वीडियो में डिस्कस किया। अब लोग कहां पे अपनी पावर को एक्सरसाइज कर रहे हैं? पार्लियामेंट में अपनी पावर को एक्सरसाइज कर रहे हैं, मतलब कि वो अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को पार्लियामेंट में पहुंचा रहे हैं। तो इस सेंस में पार्लियामेंट जो है, तो the parliament in our system has immense powers, बहुत ज्यादा पावर होती है, ठीक है। क्यों? क्योंकि they are the representative of the people. आगे समझ में, they are the representative of the people. और अगर समझे तो the Lok Sabha is usually elected once every 5 year. अब ये लोकसभा क्या हो गया यहाँ पे, तो पहले इस चीज को मैं क्लियर कर देता हूँ, पार्लियामेंट का स्ट्रक्चर समझा देता हूं आपको। देखो ये है पार्लियामेंट का स्ट्रक्चर, मतलब बिल्डिंग ये है पार्लियामेंट की बिल्डिंग हो गई। अब पार्लियामेंट में दो हाउसेज होते हैं। दो हाउसेज होना मतलब क्या है कि दो बॉडीज होती है। मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हम बोलते हैं ना, तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कुछ राज्यसभा के होते हैं, कुछ लोकसभा के होते हैं। तो इस तरह से लोकसभा के और राज्यसभा के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं हमारे पास, ठीक है। अब अगर हम देखते हैं, समझते हैं इस चीज को, तो देखो यहाँ पे क्या होता है, दी पार्लियामेंट ऑफ इंडिया, इसे क्या कहा जाता है? संसद कहा जाता है। Parliament of India is the supreme law making institution. It has two houses, Rajya Sabha and Lok Sabha. तो राज्यसभा लोकसभा दो हाउसेज होते हैं पार्लियामेंट में, और पार्लियामेंट को हिंदी में क्या कहा जाता है? संसद कहा जाता है। It is the supreme law making authority या फिर इंस्टीट्यूशन, मतलब कि लॉ अगर बनना है देश में, कानून बनना है, तो कानून कौन बनाएगा? कानून पार्लियामेंट में बनते हैं। आगे समझ में? तो उस सेंस में पार्लियामेंट के पास बहुत पावर होती है। पार्लियामेंट में दो हाउसेज होते हैं। अब देखो राज्यसभा, तो राज्यसभा को काउंसिल ऑफ स्टेट्स कहा जाता है, और राज्यसभा में स्ट्रेंथ कितनी होती है? With total strength of 245। ये 245 को 233 प्लस 12, ये ध्यान रखना, जो 12 अभी ये मैंने वो कर दिया ना, स्प्लिट कर दिया, 245 में ऐसा रहता है 233 प्लस 12, तो ये क्या है ये समझाऊंगा आगे, ठीक है। तो राज्यसभा में काउंसिल ऑफ स्टेट कहा जाता है राज्यसभा को, with a total strength of four hundred, two hundred forty five members, 245 members होते हैं। और क्या होता है, is chaired by vice president of India. तो इसके जो राज्यसभा के हेड होते हैं वो कौन होते हैं? राज्यसभा के हेड होते हैं वाइस प्रेसिडेंट। तो vice president is the chairperson of Rajya Sabha. अभी कौन है हमारे वाइस प्रेसिडेंट? कमेंट सेक्शन में आप नाम बताएंगे, ढूंढ के बताएंगे, नहीं पता है तो लेकिन बताएंगे जरूर, ठीक है। तो क्या होता है कि वाइस प्रेसिडेंट जो होते हैं, तो वाइस प्रेसिडेंट क्या करते हैं, राज्यसभा के हेड होते हैं एक तरह से। अब लोकसभा पे आते हैं, दूसरा हाउस जो है, तो लोकसभा हाउस ऑफ पीपल, इसे हाउस ऑफ पीपल कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इसको समझाऊंगा मैं अभी कि इसमें डायरेक्ट इलेक्शन होता है, मतलब हम डायरेक्ट चूज करते हैं। तो लोकसभा को हाउस ऑफ पीपल कहा जाता है, with a total membership of 545। तो टोटल मेंबरशिप कितनी होती है यहाँ पे लोकसभा में? 545 होते हैं। इसे स्प्लिट करें हम तो 543 प्लस 2, ये प्लस 2 क्यों है ये भी समझाऊंगा, ये दोनों चीजें मैं समझाने वाला हूं। तो इस presided over by the speaker, और स्पीकर होते हैं इनके हेड, ठीक है। आ, मतलब जो लोकसभा होती है तो लोकसभा का हेड कौन होता है? स्पीकर, और राज्यसभा का हेड कौन होता है? Vice president. तो ये दो हाउस है, दोनों हाउसेज में लॉ बनते हैं। क्या काम होता है वो अभी आपको समझाने वाले हैं, ये स्प्लिट समझाने वाला हूं। बेसिकली आपको इतना समझ आना चाहिए कि हमारी पार्लियामेंट होती है, पार्लियामेंट में दो हाउस होते हैं, लोकसभा राज्यसभा, दो हाउस होते हैं, और दोनों हाउस क्या करते हैं? लॉ मेकिंग में काम करते हैं, ठीक है। दोनों को क्या क्या कहा जाता है? एक को काउंसिल ऑफ स्टेट कहा जाता है, एक को हाउस ऑफ पीपल कहा जाता है। स्ट्रेंथ दोनों की बता दी हमने, ठीक है। अब आगे वापस आते हैं यहाँ पर, तो देखो यहां से स्टार्ट करते हैं हम कि पार्लियामेंट सुप्रीम अथॉरिटी होती है, क्यों? क्योंकि it is it express the representation of the people. लोगों का uh, कह सकते हैं कि एक तरह से क्या एक्सप्रेस करी, रिप्रेजेंटेशन, कि हाँ लोगों ने चूज किया लीडर्स को और वो लीडर्स यहाँ पर बैठे हैं, तो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्सप्रेस करती है, इसलिए सुप्रीम होती है, बहुत पावरफुल होती है। अब the Lok Sabha is usually elected once every five year. तो जो हमने दो हाउस पढ़े थे उसमें से एक हाउस समझते हैं पहले लोकसभा। लोकसभा के इलेक्शन कितने बार में होते हैं? हर पांच साल में होते हैं यूजुअली। यूजुअली फाइव इयर्स मतलब क्या है कि अगर मान लो गवर्नमेंट उसके बीच में नो कॉन्फिडेंस मोशन के कारण गवर्नमेंट अगर गिर जाती है, गवर्नमेंट गिरना मतलब ऐसा नहीं कि कोई लीडर गिर गए, गवर्नमेंट गिरने का मतलब ये कि गवर्नमेंट अगर मेजोरिटी खो देती है, ठीक है, तो फिर से इलेक्शन हो सकते हैं या फिर दूसरे भी प्रोविजंस रहते हैं। बाकी हम देखते हैं तो यूजुअली पांच साल में क्या होते हैं, इलेक्शंस होते हैं किसके? लोकसभा के। मतलब अभी हुए हैं 2019 में, अब कब होंगे? 2024 में होंगे लोकसभा के इलेक्शन, ठीक है। Country is divided into numerous constituencies. तो अब इसमें क्या किया जाता है कि आप आपकी कंट्री को, जैसे कंट्री है, ठीक, इस कंट्री को आपने क्या कर दिया, your country is divided into numerous constituencies. तो आपने इसको, जैसे हमने कितनी सीट्स देखी थी, 545 देखी थी, तो मैंने आपको क्या बताया था, 545 में से स्प्लिट करो 543 प्लस 2, तो 543 सीट्स में डिवाइडेड है कंट्री, ठीक है। सीट्स में डिवाइडेड मतलब कॉन्स्टिट्यूएंसी, तो एक इतने एरिया को एक कॉन्स्टिट्यूएंसी बना दिया, इतने एरिया को एक कॉन्स्टिट्यूएंसी, इतने एरिया को एक कॉन्स्टिट्यूएंसी, तो ऐसे छोटे छोटे कॉन्स्टिट्यूएंसीज बना दिए, कहीं पे बड़े भी हैं कहीं पे छोटे भी हैं। तो बड़े छोटे पॉपुलेशन के बेसिस पे होता है कि इतनी पॉपुलेशन पे एक कॉन्स्टिट्यूएंसी बनेगी, ये 1971 से चला आ रहा है, तो ऐसी कॉन्स्टिट्यूएंसीज बना दी हमने। कितनी कॉन्स्टिट्यूएंसी बनाएंगे? 543। और ये दो जो दो रहते हैं ना, तो आपकी बुक में भी लिखा है, this two are the nominated Anglo Indians, ठीक है। एंग्लो इंडियंस मतलब क्या है कि जो ब्रिटिशर्स चले गए उनके कुछ यहाँ पे वंशज रह गए, तो उन्हें भी हम रिप्रेजेंटेशन देते हैं हमारी पार्लियामेंट में। तो ये दो लोगों के लिए इलेक्शन नहीं होते, इन्हें प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं, ठीक है, प्रेसिडेंट नॉमिनेट करते हैं। तो इस तरह से ये 545 सीट्स रहती हैं पूरी। तो क्या होता है कि 545 कॉन्स्टिट्यूएंसी में देश को डिवाइड कर दिया आपने, क्लियर है। अब 545 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में देश डिवाइड कर दिया है और ये देश है आपका पूरा, तो इस तरह से कॉन्स्टिट्यूएंसीज में डिवाइड कर दिया। अब क्या होता है, इलेक्शन होते हैं लोकसभा के। तो इलेक्शन होने पे क्या होता है, each of this constituencies elects one person to the parliament, मतलब हर कॉन्स्टिट्यूएंसी से एक लीडर इलेक्ट होकर आएगा। इलेक्शन हो रहा है, इलेक्शन में क्या होता है, इलेक्शन में सारे लोग पार्टिसिपेट करेंगे, सारे लोग जिसे जीतना है, मतलब सब जितने भी रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, जो कोई बीजेपी से, कोई कांग्रेस से, कोई आम आदमी पार्टी से, कोई समाजवादी पार्टी से, तो सभी लोग पार्टिसिपेट करेंगे इलेक्शन में। अब जब सभी लोगों ने पार्टिसिपेट करा तो सभी लोग लेकिन जीतेंगे नहीं, जीतेगा तो एक ही इंसान, एक कॉन्स्टिट्यूएंसी से एक जीतेगा। तो मान लीजिए कि इस कॉन्स्टिट्यूएंसी से कौन जीत गया, बीजेपी वाला जीत गया, बीजेपी वाला लीडर जीत गया, ठीक है। और इस कॉन्स्टिट्यूएंसी से कौन जीत गया, कांग्रेस वाला जीत गया। तो उसी तरह से देश की 545 मतलब जो टोटल हमने ली थी, तो 545 कॉन्स्टिट्यूएंसी से एक एक इंसान आएगा, एक एक लीडर आएगा, ठीक है। अब एक एक लीडर आएगा तो हो सकता है कि 200 बीजेपी के आए हो, 200 कांग्रेस के आए हो, 100 आम आदमी पार्टी के आ गए हो, 45 समाजवादी पार्टी के आ गए हो, तो ऐसे एक अलग प्रपोर्शन बढ़ जाएगा, ठीक है। तो वही चीज यहां पे होती है कि कंट्री को हमने कंस्टिट्यूएंसीज में डिवाइड कर दिया है। अब ये कंस्टिट्यूएंसीज में डिवाइड करने के बाद में क्या होता है, each of this constituencies elects one person to the parliament, ठीक है। अब जैसे मान लो एक एग्जांपल लेते हैं, हम एग्जांपल लेते हैं भोपाल कंस्टिट्यूएंसी है ये, ठीक है। अब भोपाल कॉन्स्टिट्यूएंसी से एक लीडर को चूज किया, ये लीडर कहां जाएंगे, पार्लियामेंट में जाएंगे। अब ये किसी भी पार्टी से हो सकते हैं, बीजेपी से भी जीते जा सकते हैं और कांग्रेस से भी जीते जा सकते हैं। फिर क्या होता है, each person belongs to different political party. अब जितने भी इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स आएंगे, जो जीत के आएंगे, तो वो अलग अलग पॉलिटिकल पार्टी से होंगे। जैसे मैंने आपको बताया कि हो सकता है 545 में से 200 बीजेपी के हों, 200 कांग्रेस के हों, आ गए समझ में। तो उस सेंस में क्या है कि सब अलग अलग पॉलिटिकल पार्टी से बिलोंग करते हैं। फिर क्या होता है, the elected representatives to the parliament are known as member of parliament. और जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कहा जाता है। सिंपल सी चीज है, देखो ये पूरी कंट्री है, ये पूरी कंट्री की एक कॉन्स्टिट्यूएंसी 545 में से एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है। इस कॉन्स्टिट्यूएंसी में चुनाव होता है, चुनाव होने के बाद में क्या होता है, सारे लोग होते हैं उसमें, बीजेपी का भी कैंडिडेट होता है, कांग्रेस का भी होता है, आम आदमी पार्टी का, सभी कैंडिडेट जैसे मान लो पार्टिसिपेट करते हैं, जीतेगा तो एक ही, लेकिन तो यहां से मान लीजिए क्या कौन जीत गया, कांग्रेस का कैंडिडेट जीत गया, कांग्रेस का कैंडिडेट जीत गया। अब कांग्रेस के कैंडिडेट को क्या कहेंगे हम, member of parliament from this constituency. क्यों? क्योंकि अब ये जाके पार्लियामेंट में बैठेंगे। पार्लियामेंट कहां पे है, तो ये हमारी जो पार्लियामेंट है ना, इस पार्लियामेंट में जाकर बैठने वाले हैं, तो लोकसभा में जाएंगे। और हाँ, दो हाउसेस है हमने देखा, तो ये राज्यसभा में नहीं बैठेंगे, लोकसभा में बैठेंगे। क्यों? क्योंकि डायरेक्ट इलेक्शन लोकसभा के होते हैं। हम देख रहे हैं ना, इलेक्शन किसके पढ़े हमने, लोकसभा के पढ़े अभी, तो हम अभी अभी सिर्फ एक हाउस पढ़ रहे हैं, लोकसभा। तो इस तरह से लोकसभा के एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को हम ऐसे इलेक्ट करते हैं कि पूरी कंट्री की जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं उन कॉन्स्टिट्यूएंसीज में से एक लीडर इलेक्ट होता है। वो लीडर क्या करता है, वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कहलाता है। वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कहाँ जाएगा, पार्लियामेंट में जाएगा और हमारे लिए लॉज बनाएगा, ठीक है। तो अब आपको पार्लियामेंट का स्ट्रक्चर समझ में आ गया है, ठीक है। मेंबर ऑफ पार्लियामेंट क्या होता है ये समझ में आ गया है। अभी अब हम ये देखते हैं कि रोल ऑफ पार्लियामेंट, पार्लियामेंट काम क्या क्या करती है। तो यहां पे देखो, ये जो अभी पूरी कहानी बताई ना मैंने आपको इलेक्शन वाली, से ध्यान रखना क्योंकि इसे हम इस पॉइंट में फिर डिस्कस करेंगे। तो अब रोल ऑफ द पार्लियामेंट अगर हम समझे तो the parliament performs the following functions. Parliament ये इन फंक्शंस को परफॉर्म करती है। क्या क्या फंक्शंस है? सिलेक्ट द नेशनल गवर्नमेंट, मतलब नेशनल लेवल पे जो गवर्नमेंट बनना है उस गवर्नमेंट को कौन सिलेक्ट करेगा, उस गवर्नमेंट को पार्लियामेंट सिलेक्ट करती है, ठीक है। नेशनल लेवल पे गवर्नमेंट बनना मतलब क्या है कि जो आपका सेंट्रल गवर्नमेंट, सेंट्रल लेवल है ना, सेंट्रल लेवल पे जो गवर्नमेंट बनती है जैसे प्राइम मिनिस्टर वगैरह, तो उसे सेलेक्ट कैसे किया जाता है पार्लियामेंट के बेसिस पे। जो मैंने अभी आपको बताया कि हर कॉन्स्टिट्यूएंसी से एक रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट होता है जिसे क्या कहते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। तो वह मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, जिस पार्टी के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ज्यादा रहेंगे वो गवर्नमेंट बनाएगी। इस चीज को इन डेप्थ अभी हम पढ़ेंगे, अभी आपको मैं पॉइंटर्स दे रहा हूं। पार्लियामेंट का पहला काम होता है क्या कि select the national government. फिर दूसरा काम होता है to control, guide and inform the government. Government तो बन गई है, लेकिन वो गवर्नमेंट सही तरह से काम करे, उस पर कंट्रोल करके रखना होगा, उसे गाइड करना होगा, उसे इन्फॉर्म करना होगा। तो ये सारी चीजें भी पार्लियामेंट परफॉर्म करती है। और तीसरा फंक्शन जो इंपॉर्टेंट फंक्शन है, लॉ मेकिंग, कि आपके देश में जो भी कानून बनेगा तो कानून ऐसे हवा में नहीं बनेगा ना, कानून कहां बनेंगे? पार्लियामेंट में बनेंगे। तो तीसरा फंक्शन या फिर तीसरा रोल जो पार्लियामेंट परफॉर्म करती है वो क्या है? लॉ मेकिंग। तो ये तीन फंक्शंस हैं, हम इन तीनों को डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें से ये जो लॉ मेकिंग वाला है इस पे एक पूरा का पूरा चैप्टर है, ठीक है। तो जो नेक्स्ट चैप्टर है आपका वो लॉ मेकिंग के ऊपर है। तो अभी के लिए आपको इतना समझना है इसमें क्या है कि पार्लियामेंट का एक इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या होता है कि parliament makes laws for the countries. तो पार्लियामेंट लॉज बनाती है कंट्री के लिए, ये एक फंक्शन हो गया। अब इन दोनों फंक्शन को हम क्या करेंगे, इन डेप्थ पढ़ेंगे, एक्सप्लेन करेंगे अलग अलग वीडियोस में। सेलेक्ट द नेशनल गवर्नमेंट कैसे करती है वो, और फिर to control, guide and inform the government, तो ये फंक्शन को कैसे परफॉर्म करती है। क्लियर है? इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे to select the national government. क्या है ये टॉपिक? रिकॉल कीजिए जरा पिछले वीडियो पे। पिछले वीडियो में हमने क्या पढ़ा था? पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था role of the parliament. Role of the parliament में मैंने आपको तीन फंक्शंस बताए थे, to select the national government, to control, guide and inform the government और लॉ मेकिंग। तो देखिए अब हम क्या करेंगे, इसे स्पेसिफिकली पढ़ेंगे और इसे स्पेसिफिकली पढ़ेंगे। लॉ मेकिंग पे तो पूरा का पूरा एक चैप्टर है जो आपका नेक्स्ट चैप्टर है, ठीक। तो उस सेंस में क्या इन दोनों चीजों को हम पढ़ने वाले हैं। तो अब जो वीडियो स्टार्ट होगा हमारा, ठीक है, to select the national government, तो उसमें हम यही सारी चीजें पढ़ने वाले हैं कि नेशनल गवर्नमेंट कैसे सेलेक्ट करती है पार्लियामेंट। नेशनल गवर्नमेंट क्या होता है? नेशनल गवर्नमेंट मतलब जो सेंट्रल लेवल पे गवर्नमेंट बनती है ना, उस गवर्नमेंट को सेलेक्ट कौन करती है? पार्लियामेंट सेलेक्ट करती है। कैसे सेलेक्ट करती है? तो वापस से पीछे जाइए और रिकॉल कीजिए थोड़ा सा। हमने पढ़ा था इलेक्शन होते हैं पूरी कंट्री में, जनरल इलेक्शन जिसे लोकसभा का इलेक्शन कहते हैं, उसमें कौन सेलेक्ट करते हैं? मेंबर ऑफ पार्लियामेंट सेलेक्ट करते हैं। यहां तक कहानी हम ले आए थे। मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कौन होते हैं आपको पता है, और कैसे सेलेक्ट किया जाता है, तो अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज में इलेक्शन होते हैं। ये सारी चीजें हम आपको बता चुके थे, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं। देखिए, तो after Lok Sabha elections question arises who will form the government. आपने क्या करवाया है? आपने इलेक्शन करवाया लोकसभा का, सारे एमपीज, जैसे पूरा आपने कंट्री में इलेक्शन करवाया, तो मान लीजिए कि 500 कितनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज पड़ी थी हमने, 545 कॉन्स्टिट्यूएंसीज होती है, जिसमें से 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज पे इलेक्शन होते हैं। दो जो रहती है वो एंग्लो इंडियंस के लिए रिजर्व रहती है, जिसपे नॉमिनेशन कौन करते हैं? प्रेसिडेंट, अभी पढ़ेंगे हम, ठीक है। तो क्या होता है कि आपने इलेक्शन करवाया, इलेक्शन करवाने के बाद में एमपीज इलेक्ट हो गए, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को आपने इलेक्ट कर लिया है। अब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट अलग अलग पार्टी को बिलोंग करते थे, ये भी बताया था मैंने कि हो सकता है 200 बीजेपी के हों, 200 कांग्रेस के हों, तो इस तरह से अलग अलग पार्टी के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं। तो अब क्वेश्चन ये आता है कि गवर्नमेंट बनाएगा कौन, कौन गवर्नमेंट बनाएगा? तो देखो, who will form the government, तो party having majority will form the government. Election हुए, इलेक्शन कितनी कॉन्स्टिट्यूएंसी पे हुए? 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज पे, मतलब इतने सीट्स पे इलेक्शन होते हैं। इलेक्शन होने के बाद में जिस पार्टी के एमपी सबसे ज्यादा रहेंगे, पार्टी हैविंग मेजोरिटी, मेजोरिटी मतलब क्या, majority of member of parliament will form the government. कैसे, इसे और सिंप्लीफाई कर देते हैं। देखो, तो list is prepared showing how many MPs belong to each political party. अब क्या होता है, एक लिस्ट बनाई जाती है जो ये दर्शाती है कि पूरे इलेक्शन होने के बाद में कितनी पॉलिटिकल पार्टी से कितने एमपी जीत के आए हैं। तो उसे मैं आपको समझाता हूं। देखो ये लिस्ट है, ये आपकी बुक में भी दी है लिस्ट, तो I hope आपको डाउट नहीं रहना चाहिए कि आ, मतलब हो सकता है कि विजिबल ना हो, उतने ज्यादा फॉन्ट्स छोटे हैं क्योंकि लिस्ट हमने वहीं से सीधे कॉपी करी है ना, तो आप भी आपकी बुक में खोल के बैठ जाइए इस चीज को, इस लिस्ट को, तो उससे हम टैली करते हैं। देखो ये क्या है, result of sixteenth Lok Sabha election May 2014। ये 2014 में जो इलेक्शन है उसका रिजल्ट है और ये 2009 में जो इलेक्शन हुए थे उसका रिजल्ट है। तो अगर अब हम यहां पर देखते हैं 2014 वाला केस, तो यहां पे क्या होता है, ये सारी पार्टीज हैं जिन्होंने क्या किया था, इलेक्शन में पार्टिसिपेट किया। तो जो 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज थी, उन 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज पे इलेक्शन होते हैं। इलेक्शन होने के बाद में एमपीज जीत के आते हैं। तो कितने एमपीज, 282 एमपी किस पार्टी से जीते थे, बीजेपी से। और हमने आपको बताया था कि मेजोरिटी कितने पे आ जाएगी, 543 में से 272 पे। तो यहां पे 282 हो गए, तो 282 हो गए मतलब क्या है, मेजोरिटी मिल गई है। तो मेजोरिटी मिल गई तो दिखती बात है कौन गवर्नमेंट बनाएगा, भारतीय जनता पार्टी गवर्नमेंट बना लेगी। आगे समझ में? तो इस तरह से क्या होता है, गवर्नमेंट बनती है। अब वापस हम हमारे टॉपिक पर अगर आते हैं तो question arises who will form the government, तो party having majority will form the government. फिर अभी हमने लिस्ट देखी तो लिस्ट के हिसाब से क्या है कि सारे एमपीज की लिस्ट बनती है और सबसे ज्यादा किस पार्टी के एमपी थे, बीजेपी के थे। तो 2014 में किसकी गवर्नमेंट बनेगी, बीजेपी की गवर्नमेंट बनेगी। तो उस सेंस में ऐसा काम करती हैं चीजें, ठीक है। अभी और आगे इसमें एक डाउट आएगा आपको, वो क्लियर करूंगा मैं, ठीक। तो party having the majority of MPs form the government. Total कितनी सीट्स होती, 543। इसमें दो एंग्लो इंडियंस होते हैं। तो ये एंग्लो इंडियंस क्या होते हैं, they are being nominated. Nominated का भी मतलब समझाता हूं। तो एंग्लो इंडियंस मतलब जैसे जो ब्रिटिशर्स के आ, कह सकते हैं कि वंशज रह गए हैं यहाँ पे, या फिर जैसे पुडुचेरी है, गोवा, दमन एंड दीव, तो यहाँ पे कुछ पॉपुलेशन रहती है। तो हमारी कंट्री एक डेमोक्रेटिक कंट्री, हम ये इंश्योर करते हैं कि सभी का रिप्रेजेंटेशन हो। तो दो लोग ऐसे होते हैं एंग्लो इंडियंस जिन्हें प्रेसिडेंट नॉमिनेट करते हैं, प्रेसिडेंट बनाते हैं जिन्हें, ठीक है, एमपी, तो ये वो लोग होते हैं। तो इसीलिए इस हिसाब से अगर देखा जाए तो मेजोरिटी कितने पे मिलती है, 272 और मोर पे। तो अगर हम यहां देखें तो ये इस केस में क्या देखने को मिला हमें, इस केस में देखने को मिला कि भारतीय जनता पार्टी को मेजोरिटी मिल गई है। कितने से मिली, 282 से। चाहिए कितना रहता था, 272 और मोर, 282 हो गया, तो ये अपनी गवर्नमेंट बना लेंगे। आगे समझ में? तो इस सेंस में जब हमारी हेडिंग है उसको रिकॉल करो आप, क्या कि to select the national government, जो पार्लियामेंट होती है, पार्लियामेंट में ही एमपी होते हैं और एमपी जिस पार्टी के मेजोरिटी में होंगे उस पार्टी के क्या बन जाएगी, गवर्नमेंट बनेगी। तो इस सेंस में नेशनल गवर्नमेंट को इलेक्ट किया जाता है। आगे समझे? तो ये रोल होता है पार्लियामेंट का, पहला फंक्शन पार्लियामेंट का हमने समझा। क्लियर? अब अगर हम इस पे अगली चीज जाते हैं, देखो अब यहां पे और आगे अगर बढ़ते हैं हम तो मेजोरिटी मिल गई, गवर्नमेंट बना ली। अब इसके बाद में क्या होता है कि जो सेकंड लार्जेस्ट पार्टी रहती है, जैसे इस केस में अगर आप देखोगे तो सेकंड लार्जेस्ट पार्टी कौन सी होगी, सेकंड लार्जेस्ट पार्टी होगी इंडियन नेशनल कांग्रेस, 44 सीट्स मिली थी, मतलब 44 एमपीज जो थे वो किसके थे, इंडियन नेशनल कांग्रेस के। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस क्या करेगी अब, अब इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है वो opposition party, Indian Indian National Congress के जो लीडर रहेंगे वो क्या बनेंगे, अपोजिशन पार्टी के लीडर बन जाएंगे। तो ये होता है अपोजिशन पार्टी कि जो सेकंड लार्जेस्ट पार्टी होती है उसका जो लीडर रहता है वो अपोजिशन पार्टी के लीडर मिल जाता है। और अपोजिशन पार्टी क्या करती है, तो वो आवाजें उठाती है किसके अगेंस्ट में, अगर गवर्नमेंट सही तरीके से काम नहीं कर रही हो तो। जैसे अपोजिशन पार्टी के लीडर कौन थे, राहुल गांधी। तो राहुल गांधी क्या बन गए थे, अपोजिशन पार्टी के लीडर बन गए। 2014 की बात बता रहा हूं मैं, उस इलेक्शन के बाद की। तो इस तरह से second largest party opposition party बन जाती है। अब आपके मन में जो डाउट था, क्या डाउट था कि अगर किसी पार्टी को मेजोरिटी मिल ही ना पाई तो, ऐसा भी हुआ था, वो मैं बताता हूं, देखो कब हुआ था, ठीक है। अब ये 2009 का इलेक्शन देखो, आप बुक में देखते चलना है आपको भी। 2009 के इलेक्शन में क्या है, इलेक्शन होते हैं, इलेक्शन होने के बाद में कैसी सीट्स मिलती है देखो, इंडियन नेशनल कांग्रेस को मिलती है 206, ठीक, भारतीय जनता पार्टी को मिलती है 116। तो दोनों पार्टी के पास मेजोरिटी नहीं है, इनको 206 ही मिली और चाहिए कितनी रहती है, 272 चाहिए रहती, तो कम पड़ गई कुछ। तो अब क्या करते हैं, अगर ऐसा होता है कि कांग्रेस किसके साथ, कांग्रेस ये जैसे बहुजन समाजवादी पार्टी को 21 मिली है, ठीक है, तो प्लस कर दो, तो कांग्रेस के साथ इन्होंने जोड़ लिया, ठीक है। फिर क्या होता है, नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी को 9 सीट्स मिली थी तो ये भी जोड़ दो, ठीक, ये 9 सीट और जुड़ गई। फिर क्या होता है, राष्ट्रीय जनता दल जो है तो उनको भी जोड़ दो। इस तरह से क्या होता है, जैसे आ, जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस है इनको जोड़ दो, या फिर तो इस तरह से अगर जब हम क्या करते हैं कुछ पार्टीज को मिला लेते हैं और जो 206 था तो ये 206 को के डेटा को या फिर 206 के फिगर को क्या करती है, ऊपर की तरफ ले जाती है। सारी पार्टीज आपस में मिलती जाती है ना। जैसे क्या करना है, हमें पार्टी करना है, सिंपल सी चीज है। आपके हमें पार्टी के लिए पांच सौ रुपए चाहिए, आपके पास क्या है, दो सौ रुपए है, मेरे पास दो सौ रुपए है, किसी के पास सौ रुपए है, किसी के पास और पचास रुपए, तो ऐसे पांच सौ पचास हो गए। तो हम क्या करते हैं कि हम सारे लोग अगर अपने पैसे मिला लेंगे तो हमें जितना अमाउंट चाहिए था पार्टी के लिए उतना हो जाएगा। तो वही चीज यहाँ पे होती है कि गवर्नमेंट बनाने के लिए क्या चाहिए रहती है, मेजोरिटी चाहिए रहती है। मेजोरिटी कितने पे मिलती है, 272 पे। अब अगर किसी पार्टी को 272 नहीं मिली है, जैसे कांग्रेस को कितना मिला है, 206 ही मिला है, तो कांग्रेस क्या कर सकती है, दूसरी पार्टी से सपोर्ट ले सकती है और सपोर्ट लेके गवर्नमेंट बना सकती है। इस तरह की जो गवर्नमेंट बनती है इसे क्या कहते हैं, कोलिजन गवर्नमेंट कहते हैं, और वो यहीं पे देखने को मिलता है। देखो तो क्या होता है कि हमने जो यहां पे पढ़ा क्या कि second largest party opposition party तो बनी जाती है, लेकिन उसके बाद में अगर ऐसी कंडीशन आती है कि what what if no party has 272 और more MPs as in 2009 election. जैसे 2009 में हुआ कि किसी भी पार्टी के जो एमपी थे, जो लिस्ट बनी थी, उस लिस्ट में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो थे तो 272 से ज्यादा नहीं थे। तो इस केस में अब कैसे बनाओगे आप गवर्नमेंट? तो इस केस में गवर्नमेंट बनेगी कोलिजन गवर्नमेंट, मतलब सारे लोग एक साथ मिलके गवर्नमेंट बनाएंगे। सारे लोग मतलब क्या है कि जिस पार्टी की जिस पार्टी से बनती है, तो जैसे हम देखते हैं यूपीए होता है, एनडीए होता है, आपने न्यूज़पेपर में सुना होगा ना, ये क्या होते हैं, ग्रुपिंग्स बन जाती है, मतलब पॉलिटिकल पार्टीज अपने अलायंस के साथ में क्या करती है, ग्रुप बना लेती है। और जो मेजोरिटी का फिगर है, जो मैजिकल फिगर है, कितना है, 272, उसको टच करने की कोशिश करती है। और जिस पार्टी ने कोलिजन बनाने के बाद में 272 से ऊपर फिगर हासिल कर लिया, उस पार्टी की गवर्नमेंट बन जाती है। आया समझ में? तो इस तरह से काम होता है कोलिजन गवर्नमेंट में। और इन जनरल अगर किसी को मेजोरिटी मिल गई, जैसे 2014 में या फिर 2019 के इलेक्शन में भी बीजेपी को मेजोरिटी मिल गई, तो वो गवर्नमेंट डायरेक्ट बना लेते हैं। आया समझ में? ऐसे काम करते हैं। तो to select the national government, ये हमने क्या समझा, रोल समझा। किसका रोल समझा? पार्लियामेंट का। पार्लियामेंट ये रोल परफॉर्म करती है। और देखते हैं कि नेशनल गवर्नमेंट के साथ साथ में और क्या इंपॉर्टेंट रोल होता है, नेशनल गवर्नमेंट में क्या इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो यहां पे देखो, one of the most important function of the Lok Sabha is to select the executive. Executive क्या है? स्टार्टिंग में ही बताया था आपको मैंने। एग्जीक्यूटिव क्या होता है? जो one who executes the decision, जो डिसीजन को क्या करते हैं, लागू करते हैं। ठीक है, तो यहां पे क्या होता है कि जैसे आपने नेशनल गवर्नमेंट तो सिलेक्ट कर ली कि जिस पार्टी के मेजोरिटी एमपीज जो मेजोरिटी में है वो गवर्नमेंट बनाएंगे, ठीक है, नेशनल गवर्नमेंट इलेक्ट कर लिया आपने। अब नेशनल गवर्नमेंट का लीडर भी तो कोई होना चाहिए, तो नेशनल गवर्नमेंट का जो लीडर होता है उसे एग्जीक्यूटिव कहते हैं हम। एग्जीक्यूटिव कौन है तो ये समझाता हूं, देखो। तो recall the executive from chapter one. Chapter one में हमने एग्जीक्यूटिव्स पढ़े थे, मैंने आपको बताया था कि जो लागू करेंगे डिसीजन को, जैसे प्राइम मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर भी क्या है, एक एग्जीक्यूटिव है। तो प्राइम मिनिस्टर को भी सिलेक्ट करने का काम कौन करता है? पार्लियामेंट ही करती है। कि पार्लियामेंट में जिस पार्टी के MPs, member of parliament majority में रहेंगे, उसी पार्टी का लीडर क्या बनेगा, प्राइम मिनिस्टर बनेगा। जैसे हमने देखा कि बीजेपी को 2014 में कितनी सीट्स मिली थी, 282, तो मेजोरिटी में है। अब मेजोरिटी में है तो बीजेपी पार्टी के एमपी ही क्या बनाएंगे, अपने लीडर को प्राइम मिनिस्टर बनाएंगे। तो वैसे पार्लियामेंट में क्या होता है, पार्लियामेंट में लीडर्स को भी, एग्जीक्यूटिव्स को भी सेलेक्ट किया जाता है। ठीक है, यही हुआ। देखो, parliament selects the national government, national government select कर ली जो रूलिंग पार्टी रहेगी जिसको मेजोरिटी मिलेगी। अब रूलिंग पार्टी को सेलेक्ट करने के बाद में क्या होता है, leader of the ruling party is prime minister, ये एग्जीक्यूटिव होते हैं। तो जो रूलिंग पार्टी बनी है, जैसे बीजेपी को मेजोरिटी थी, बीजेपी रूलिंग पार्टी बन गई है, अब बीजेपी के जो लीडर रहेंगे वही क्या बनेंगे, प्राइम मिनिस्टर बनेंगे। कोलिजन वाली कंडीशन में क्या होगा, आपके मन में अगर डाउट आ रहा है तो, तो कोलिजन वाली कंडीशन में मान लो जैसे कांग्रेस है, समाजवादी पार्टी है, सभी लोग मिलकर गवर्नमेंट बनाती है, तो ये आपस में डिसाइड कर लेती है कि अच्छा प्राइम मिनिस्टर तुम्हारी सीट ज्यादा है तुम बना लो, होम मिनिस्टर हमारा आदमी बनेगा। तो ऐसे करके फिर वो आपस में क्या कर लेते हैं, नेगोशिएशंस कर लेते हैं। तो इस तरह से प्राइम मिनिस्टर को भी या फिर कह सकते हैं एग्जीक्यूटिव को भी सेलेक्ट करने का काम कहां होता है, पार्लियामेंट में। तो ये भी जैसे हम जो रोल पढ़ रहे हैं, फंक्शन पढ़ रहे हैं to select the national government, तो ये एक इंपॉर्टेंट फंक्शन है कि नेशनल गवर्नमेंट को सेलेक्ट किया जाता है पार्लियामेंट में। ठीक है, फिर आती है अगली चीज क्या है, then prime minister selects the other executive. अब प्राइम मिनिस्टर को सेलेक्ट कर लिया, प्राइम मिनिस्टर क्या करते हैं, प्राइम मिनिस्टर दूसरे एग्जीक्यूटिव्स को सेलेक्ट करते हैं। दूसरे एग्जीक्यूटिव्स कौन आते हैं, तो जैसे minister for health, education, finance, तो आप देखते हैं फाइनेंस मिनिस्ट्री, होम मिनिस्ट्री, ठीक है। तो अलग-अलग जो पोर्टफोलियोज होते हैं, अलग-अलग मिनिस्टर होते हैं, ये भी एग्जीक्यूटिव होते हैं, तो इन्हें कौन सेलेक्ट करता है, फिर इन्हें प्राइम मिनिस्टर सेलेक्ट कर लेते हैं। हायरार्की समझो एक बार, जिस पार्टी के, अ, एमपी, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट मेजोरिटी में होंगे, वो पार्टी क्या बनाएंगी, वो पार्टी अपने लीडर को प्राइम मिनिस्टर बनाएंगी। प्राइम मिनिस्टर क्या करेंगे, फिर वो दूसरे एग्जीक्यूटिव्स को सेलेक्ट करेंगे, जैसे अलग-अलग डिपार्टमेंट, अलग-अलग मिनिस्ट्रीज जो होती है, health ministry, educational, अ, एजुकेशनल मिनिस्ट्री और फाइनेंस। तो अब इन मिनिस्टर्स को सेलेक्ट कर लिया, कहां से सेलेक्ट होंगे, पार्लियामेंट में से ही सेलेक्ट होंगे। जो एमपी आए थे ना 282, इन्हीं में से एक प्राइम मिनिस्टर बन गए, ठीक है, इन्हीं में से एक एमपी क्या बन जाएंगे, इन्हीं में से एक एमपी, अ, मान लीजिए होम मिनिस्टर बन गए। तो इस तरह से पूरी नेशनल गवर्नमेंट जो है, जो एग्जीक्यूटिव्स हैं, वो सारे के सारे लोग कहां से सेलेक्ट होते हैं, पार्लियामेंट में से। और यही पार्लियामेंट का फंक्शन होता है, यही पार्लियामेंट का रोल होता है to select the national government. आगे समझ में ये सारी चीजें होती है। अब आपके मन में एक डाउट आया होगा, क्या डाउट, कि we have seen the working of Lok Sabha. I hope आपको लोकसभा का पूरा काम समझ में आ गया कि कैसे कॉन्स्टिट्यूएंसीज डिवाइड होती है, इलेक्शन होते हैं, इलेक्शन होने के बाद में किसी एक पार्टी के एमपी जो होते हैं मेजोरिटी में आते हैं, फिर जिसके सबसे ज्यादा, अ, एमपीज रहते हैं वो गवर्नमेंट बनाती है, फिर वो प्राइम मिनिस्टर सेलेक्ट करते हैं, वो मिनिस्टर सेलेक्ट करते हैं। तो हमने लोकसभा तो सारा सब कुछ समझ लिया। अभी राज्यसभा भी हमने पढ़ा था स्टार्टिंग में कि पार्लियामेंट में दो हाउस होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा। तो ये राज्यसभा क्या करती है, यहां पे कैसे जो एमपी होते हैं राज्यसभा, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो राज्यसभा के होते हैं वो कैसे इलेक्ट होते हैं, कितने मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं, इस तरह के सवाल हैं आपके मन में। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में राज्यसभा को ही पढ़ने वाले हैं। क्लियर है? इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम एक इंटरेस्टिंग चीज पढ़ने वाले हैं। क्या है वो? रिकॉल कीजिए जरा पिछले वीडियो से। पिछले वीडियो में हमने क्या पढ़ा था? पिछले वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि लोकसभा जो है, ठीक है, लोकसभा में किस तरह से काम होता है, या फिर हम ऐसा कहें कि हमने जो ब्रॉड हेडिंग स्टार्ट करी थी कि what are the roles which a parliament perform, तो पार्लियामेंट क्या रोल परफॉर्म करती है, उसमें हमने पहला पॉइंट क्या डिस्कस किया पिछले वीडियो में? पहला पॉइंट हमने डिस्कस किया to select the national government. National government कैसे सेलेक्ट की जाती है वो मैंने आपको समझा दिया। अब उसी में से एक सवाल ये भी निकल के आता है कि हमने लोकसभा का काम तो सीख लिया, समझ लिया, राज्यसभा का क्या काम होता है? तो इस वीडियो में हम वही पढ़ने वाले हैं, राज्यसभा इन पार्लियामेंट। तो पार्लियामेंट में जो एक और हाउस होता है, स्टार्टिंग में हमने क्या पढ़ा था कि पार्लियामेंट में दो हाउस होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा। ठीक है, मैं इधर से क्वेश्चन पूछता हूं तो आप मन में रिकॉल कर लिया करो जल्दी से। लोकसभा और राज्यसभा देखे थे, फिर हमने देखा to select the national government, उसमें पूरी लोकसभा का वर्किंग हमने समझ लिया कि कैसे लोकसभा में जो इलेक्टेड एमपीज आते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, उसमें से जिस पार्टी के एमपीज मेजोरिटी में रहते हैं वो गवर्नमेंट बनाते हैं, फिर वो प्राइम मिनिस्टर को और फिर prime minister council of ministers को अलग अलग डिपार्टमेंट के अलग अलग मिनिस्ट्री के मिनिस्टर्स को सेलेक्ट करते हैं। फिर सवाल ये उठता था कि राज्यसभा क्या करती है, तो, तो अब हम राज्यसभा को समझेंगे। ठीक है, देखो, it functions primarily as the representative of the state of India in parliament. नाम देखो क्या है, राज्यसभा। राज्य क्या होता है? राज्य यानी स्टेट होता है, ठीक है, सभा यानी काउंसिल, तो काउंसिल ऑफ स्टेट भी कहा जाता है इसे इंग्लिश में। तो काउंसिल ऑफ स्टेट है तो ये किसका काम करेगी? ये काम भी स्टेट्स के लिए ही करेगी ना राज्यसभा। तो राज्यसभा जो होती है, राज्यसभा एक ऐसी बॉडी है जो किसके लिए काम करती है? स्टेट्स के लिए। तो राज्यसभा रिप्रेजेंट्स द स्टेट, ठीक है, represent, Rajya Sabha is the representative of the states of India in parliament. तो इंडिया के जितने भी स्टेट्स हैं, जैसे मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, राजस्थान है, उत्तर प्रदेश है, बिहार है, तो सारे स्टेट्स को क्या करती है, सारे स्टेट्स की अपनी अपनी एक कोटा दे दिया जाता है कि हाँ इस स्टेट से इतने एमपी जो होंगे वो राज्यसभा में जाएंगे। जैसे एक एग्जांपल देता हूं मैं आपको, पहले ये समझ लो, number of member in Rajya Sabha कितने होते हैं? Number of member in Rajya Sabha होते हैं टू फोर्टी फाइव, ठीक है, two hundred forty five. Two hundred forty five को मैंने कैसा लिखा है? Two hundred thirty three plus twelve. तो ये जो प्लस ट्वेल्व लिखा है, प्लस ट्वेल्व इसलिए लिखा है क्योंकि जो ट्वेल्व मेंबर होते हैं they are nominated by the president. जैसे हमने लोकसभा के केस में क्या देखा था कि दो जो मेंबर्स होते हैं, दो एमपी जो होते हैं, वो कौन नॉमिनेट करता है? प्रेसिडेंट करता है, जो एंग्लो इंडियन होते हैं। यहां पे बारह लोग ऐसे होते हैं जो नॉमिनेटेड होते हैं। अब ये एंग्लो इंडियन नहीं होते हैं, ये बारह लोग कौन होते हैं? जो अलग अलग फील्ड में जिनको क्या है, एक्सीलेंस हासिल हो, जैसे लिटरेचर हो सकता है, सोशल सर्विस हो सकता है, एजुकेशन हो सकता है, ठीक है, आर्ट्स हो सकता है। तो अगर आपको ध्यान हो, जैसे सचिन तेंदुलकर को क्या बनाया था, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनाया था। तो सचिन तेंदुलकर ने कहीं चुनाव नहीं लड़ा, लेकिन उन्हें मेंबर ऑफ पार्लियामेंट क्यों बनाया गया? क्योंकि उन्हें प्रेसिडेंट ने नॉमिनेट किया था। उन्होंने स्पोर्ट्स की कैटेगरी में क्या किया, बहुत अच्छा काम किया, तो उन्हें मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनाया। वो कहां पे बने मेंबर ऑफ पार्लियामेंट? लोकसभा में नहीं, राज्यसभा में। क्यों? क्योंकि लोकसभा में तो इलेक्शन के थ्रू बनते हैं। राज्यसभा में क्या होता है, राज्यसभा में भी इलेक्शन होता है, लेकिन ये जो बारह रहते हैं, इन बारह लोगों के लिए इलेक्शन नहीं होता। इन्हें नॉमिनेट कौन करते हैं? Nominated by the president. अब ये जो टू थर्टी थ्री होते हैं, तो ये टू थर्टी थ्री के लिए इलेक्शन होता है, हम लोग वोट नहीं देते हैं, लेकिन ये टू थर्टी थ्री के लिए जो इलेक्शन होता है वो इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है। कैसे वो समझाता हूं। तो this two thirty three member of parliament in Rajya Sabha, member of parliament in Rajya Sabha क्या बता रहे हैं, तो this two thirty three member of parliament in Rajya Sabha are elected indirectly by the elected member of legislative assembly of various states. Confuse हो गए? बिल्कुल, कोई बात नहीं, अभी समझाते। देखो क्या बोल रहे हैं ये? इनडायरेक्ट इलेक्ट होते हैं, वो तो समझ में आ गया कि इनको हम वोट नहीं देते, जनता वोट नहीं देती, सीधी सी बात है। किसको? जो राज्यसभा के एमपी होते हैं। तो कौन वोट देता है? They are elected member of, elect, indirectly elected by the elected member of legislative assembly. ठीक है, elected member of legislative assembly क्या होता है? तो सेवंथ क्लास में जो आपने पढ़ा था उसको रिकॉल करो जरा एक बार। जैसे हम अभी क्या पढ़ रहे हैं, पूरे सेंट्रल लेवल का पढ़ रहे हैं कि पूरे कंट्री में कैसे गवर्नमेंट बनती है। हमने स्टेट लेवल में ये देखा था कि स्टेट में भी वैसे इलेक्शन होते हैं और स्टेट में जो इलेक्ट होते हैं उसे क्या कहा जाता है? एमएलए कहा जाता है। विधायक जो होते हैं ना, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली। तो आपकी जो स्टेट की जो पार्लियामेंट होती है, मतलब स्टेट का जो कह सकते हैं कि स्टेट की जो गवर्नमेंट होती है, तो स्टेट की गवर्नमेंट में एमएलए होते हैं। तो जो एमएलए होते हैं जिन्हें हमने चूज किया था, हम दो बार वोट देते हैं, दो, दो लोग, मतलब दो ग्रुप के लिए वोट देते हैं। एक तो सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए वोट देते हैं लोकसभा में, ठीक है, और दूसरा वोट कब देते हैं हम? दूसरा वोट देते हैं हम हमारी स्टेट असेंबली जो होती है उसमें इलेक्शन होते हैं चीफ मिनिस्टर के लिए जब, तो तब किसे इलेक्ट करते हैं हम? हम एमएलए को इलेक्ट करते हैं। फिर एमएलए जिस जो मेजोरिटी पार्टी के होते हैं वो चीफ मिनिस्टर को चूज कर लेते हैं। तो एमएलए को जो हम चूज करते हैं, तो हमने एमएलए को चूज कर लिया। अब यही एमएलए आपस में क्या करते हैं, यही एमएलए आपस में वोटिंग करते हैं और वोटिंग करने के बाद वो डिसाइड करते हैं कि राज्यसभा में एमपी बनकर कौन जाएगा। एक और एग्जांपल, ग्राउंड एग्जांपल से समझते हैं। देखो मैंने क्या किया, मतलब आपकी क्लास पूरी जनता है, आपकी क्लास पूरी जनता है, आप लोगों ने वोट करके क्या किया, एमएलए को चूज कर लिया, मैं एमएलए बन गया। अब क्या करूंगा, मैं वोट दूंगा किसे, मैं वोट दूंगा कि हमारे स्टेट से कौन एमपी बनकर जाएगा राज्यसभा में, ऐसा होता है, ठीक है। तो इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है और इनडायरेक्ट इलेक्शन में कौन इलेक्ट करता है, तो elected indirectly by the elected member of legislative assembly of various state. तो हर स्टेट अपनी अपनी असेंबली में इलेक्ट जो एमएलए रहते हैं उनसे वोटिंग करवा के अपने यहां से कौन जाएगा एमपी बनकर उसे डिसाइड कर लेते हैं, MP member of parliament in Rajya Sabha में, ठीक है, ये हो गया। तो अब इसके बाद में अगर ये समझ में आ गया आपको यहां तक, देखो टिपिकल होता है, मैं समझ रहा हूं तुम्हारी बात को कि एमपी, एमएलए, स्टेट, राज्यसभा, लोकसभा सारी चीजें टिपिकल होती है थोड़ी सी, लेकिन आप क्या करो, दो बार सुनो वीडियो को, ठीक है, ध्यान से सुनो एकदम एक एक चीज को अच्छे से, तो आप पकड़ लोगे चीजों की अच्छा कैसे क्या होता है। और इस चीज को क्या करो, इस चीज को रिलेट करो, पापा मम्मी से पूछो कि कैसे चुनाव होते हैं, ऑब्जर्व करो कि आपके आ, मतलब आपकी कॉन्स्टिट्यूएंसी से एमएलए कौन है, आपकी कॉन्स्टिट्यूएंसी से एमपी कौन है, वो राज्यसभा के एमपी हैं या लोकसभा के एमपी है। तो ऐसे आपको क्या हो जाएगा, ग्राउंड रियलिटी पर जब देखोगे ना चीजों को तो क्लियर हो जाएगा। तो देखो क्या होता है, क्योंकि ये स्टेट से इलेक्ट होकर जा रहे हैं इसीलिए क्या कहा जाता है ना, representative of state in parliament. तो पार्लियामेंट में दो हाउस होते हैं, लोकसभा राज्यसभा। तो राज्यसभा में जो एमपी होते हैं, राज्यसभा के जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं, they are the representative of the states of India in the parliament, ठीक। इलेक्टेड इनडायरेक्टली कैसे इलेक्ट होते हैं, elected by the elected member of legislative assembly of स्टेट्स। संख्या भी मैंने आपको बताई, 233 को हम इलेक्ट करते हैं पूरी कंट्री में से, 12 नॉमिनेटेड होते हैं, जिन्हें कौन नॉमिनेट करता है? प्रेसिडेंट नॉमिनेट करता है। ये सारा सब कुछ भी हो गया। फिर क्या होता है, तो काम क्या होता है राज्यसभा का? देखो राज्यसभा में क्या होता है, राज्यसभा में अगर हम देखा जाए तो गवर्नमेंट गवर्नमेंट नहीं बना रहे हैं, जैसे लोकसभा में गवर्नमेंट बनाता है, ठीक है, मेजोरिटी पार्टी जो रहती है, मेजोरिटी पार्टी के एमपी गवर्नमेंट बनाते हैं, वो अपने लीडर को चूज करते हैं। लेकिन राज्यसभा में ऐसा नहीं होता है। राज्यसभा क्या करती है, Rajya Sabha, a bill is required to be passed in Rajya Sabha to become a law. मान लीजिए अब क्या है कि आपको कानून बनाना है, एक लॉ बनाना है, तो अब लॉ बनाने के लिए आप क्या करते हो, लोकसभा से एक इशू होता है, एक, एक प्रपोजल, एक बिल निकलता है, ठीक है। लॉ कब बनेगा? जब वो उसको एसेंट मिल जाती है, सारे प्रोसेसेस वो फुलफिल कर लेता है, तब वो लॉ बनता है। लेकिन उस प्रोसेस में सबसे पहले जब वो ओरिजिनेट होता है तब उसे बिल कहते हैं, ठीक है। जब कच्चा चिट्ठा रहता है तब उसे बिल कहेंगे। तो अब bill is required to be passed in Rajya Sabha to become a law. जैसे लोकसभा से क्या होता है, लोकसभा से लोगों ने एक बिल चालू किया, उन्होंने क्या बिल लाए, उन्होंने ला दिया कि जैसे टैक्स जो है, तो टैक्स बिल लाए उन्होंने, क्या मान लीजिए उन्होंने बिल लाया कि टैक्स नहीं, जो ट्रैफिक रूल्स है, ट्रैफिक रूल्स में क्या करते हैं और स्ट्रिक्ट कर देते हैं। तो पहले वो लोकसभा में लाएंगे, लोकसभा में वोटिंग होगी उस पर, मान लो लोकसभा में majority of them voted in favour, सभी लोगों ने क्या कर दिया, उसको पास कर दिया। अब वो कहां जाएगा, राज्यसभा में जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए यहां पे लिखा required to be passed in Rajya Sabha to become a law. तो जिस तरह से वो लोकसभा में पास हुआ उसी तरह से उस बिल को राज्यसभा में भी पास होना पड़ेगा। अगर वो बिल राज्यसभा में पास नहीं होता है तो वो लॉ नहीं बन पाएगा। तो राज्यसभा क्या करती है, एक तरह से हम देखते हैं रिव्यूइंग और अल्टरिंग। तो वो रिव्यू करती है कि हाँ जो लॉज बन रहे हैं सही बन रहे हैं नहीं बन रहे, वो अल्टर करती है, चेंज अगर लगता है उसे कि मॉडिफिकेशन, तो बताती है लोकसभा को कि नहीं आप क्या करो उसको चेंज करो। तो ऐसे क्या करती है राज्यसभा, एक तरीके से हम इंपॉर्टेंट अगर उसकी इंपॉर्टेंस देखें तो वो क्रॉस चेक करती है चीजों को कि लोकसभा से जो आया है वो ऐसा नहीं कि पास ही हो जाए एकदम, उसको राज्यसभा में क्या किया जाता है, क्रॉस चेक किया जाता है। अब वो स्टेट्स के इंटरेस्ट को रिप्रेजेंट करती है, तो ये भी देखा जाता है कि कहीं स्टेट्स के अगेंस्ट में कोई लॉ ना बन जाए, अगेंस्ट में होगा तो राज्यसभा में पास ही नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो इस तरह से क्या होता है, इस तरह से एक कह सकते हैं बैलेंस बना के रखती है राज्यसभा। लोकसभा और राज्यसभा इसीलिए बनाए गए हैं ताकि क्या है कि कोई भी एक हाउस पावरफुल ना दिखे ज्यादा, ठीक है। अब Rajya Sabha can also initiate legislation. Initiate legislation का मतलब क्या होता है कि राज्यसभा भी लॉ बना सकती है। जिस तरह से लोकसभा में बिल बन के आता है राज्यसभा में, तो राज्यसभा के लोग भी क्या बना सकते हैं, एक बिल बना सकते हैं और उसको अपने राज्यसभा से पास करवा के लोकसभा में पहुंचा सकते हैं। और फिर लोकसभा में क्या हो सकता है, लोकसभा में उस पर डिस्कशन किया जा सकता है, लोकसभा में उसको पास करना पड़ेगा। तो ऐसे राज्यसभा भी लेजिस्लेशन को इनिशिएट कर सकती है, लॉ बनाने के लिए आगे कदम उठा सकती है। तो यह सारी चीजें हमने पढ़ी किसमें, यही सारी चीजें पढ़ी हमने राज्यसभा में। तो I hope आपको जो हम रोल पढ़ रहे थे, रोल ऑफ द पार्लियामेंट, तो पहला रोल क्या था, पहला रोल हमने समझा था कि जो पार्लियामेंट होती है तो पार्लियामेंट forms the national government. तो किस तरह से नेशनल गवर्नमेंट बनती है वो मैंने आपको समझा दिया, लोकसभा पूरा। राज्यसभा का भी एक स्पेसिफिक Video में हमने आपको सारे पॉइंट समझा दिया। अगर राज्यसभा पे अगर क्वेश्चन आता है तो आपसे बनना चाहिए। फिर अब हम क्या देखते हैं कि जो हमने फंक्शंस पढ़े थे, रिकॉल करो जरा इस चीज को, हमने ये वाले फंक्शंस पढ़े थे तो हमारा पहला फंक्शन कंप्लीट हो गया, to select the national government. अब दूसरा फंक्शन क्या है, to control, guide and inform the government. तो अब हम नेक्स्ट Video में यही पढ़ने वाले हैं। इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं नेक्स्ट Video में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस Video में हम पढ़ेंगे to control, guide and inform the government. किस बारे में है ये टॉपिक? रिकॉल कीजिए जरा पिछले वीडियोस पे जाकर हमने क्या पढ़ा था। हम लोगों ने पढ़ा था कि what are the various functions which the parliament perform. तो पार्लियामेंट कौन-कौन से फंक्शन परफॉर्म करती है हम ये देख रहे थे, जिसमें हमने क्या देखा, हमने देख लिया to select the national government, national government select करती है, वो वाला एक पॉइंट हम देख चुके हैं। दो फंक्शन हमें समझना था, तो दूसरा फंक्शन कौन सा है हमारा, to control, guide and inform the government. ठीक है, तो अब इस चीज को हम समझने वाले हैं। तो how can the parliament perform the above mention task, ये जो ऊपर दिया है कंट्रोल करना, गाइड करना, इन्फॉर्म करना गवर्नमेंट को, पार्लियामेंट कैसे कर सकती है? पार्लियामेंट कोई इंसान थोड़ी ना, फिर वो किसी को कंट्रोल कैसे करेगी? तो अब हम समझते हैं उस चीज को कैसे करती है। देखो, पार्लियामेंट में एक फंक्शन होता है, या फिर कह सकते हैं एक पार्लियामेंट की जो वर्किंग होती है, तो पार्लियामेंट की जो वर्किंग प्रोसेस होती है उसमें एक प्रोविजन होता है क्वेश्चन आवर का। अब ये क्वेश्चन आवर क्या होता है, आपको इससे क्या समझ में आया कि एक ऐसा टाइम पीरियड होता है जहां पे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अब कौन क्वेश्चन पूछेगा, किससे क्वेश्चन पूछेगा? देखो, पार्लियामेंट में हमने देखा कि नेशनल गवर्नमेंट को सेलेक्ट किया जाता है। अब जब नेशनल गवर्नमेंट को सेलेक्ट किया जाता है तो गवर्नमेंट बनी है, पावर भी मिलेगी, एग्जीक्यूटिव बना दिया लोगों को, तो उनके पास पावर है, वो क्या कर रहे हैं, गवर्नमेंट के रिसोर्सेज को, गवर्नमेंट की पावर को यूज करते हैं। अब जब वो यूज कर रहे हैं तो उनसे सवाल भी उठाया जाएगा। जैसे आपको अगर मान लीजिए पावर देते हैं, हम बोलते हैं कि आपको क्या करना है, आपको एक एनुअल फंक्शन ऑर्गेनाइज करवाना है आपके स्कूल में, और कुछ गड़बड़ होती है तो आप सवाल किससे पूछा जाएगा, आपसे ही पूछेंगे ना। तो इस तरह से क्वेश्चन आवर में क्या होता है, क्वेश्चन आवर में important, question hour is an important way, या फिर कह सकते हैं कि क्वेश्चन आवर जो होता है तो वो एक इंपॉर्टेंट फंक्शन है हमारी पार्लियामेंट का, जिसके चलते important way through which the parliament controls the executive. This is one of the very important way through which the parliament controls the executive. Parliament कैसे कंट्रोल करती है एग्जीक्यूटिव को? तो MPs can ask question on the working of the government. क्या करती है एमपी, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, एमपी यहाँ पे मध्य प्रदेश नहीं समझ लेना है आपको, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, सारे लोग पार्लियामेंट में होते हैं। अब देखो पार्लियामेंट में क्या होता है, हमने पिछले वीडियोस में पढ़ा था कि 543 एमपी है जैसे, ठीक है, और प्लस टू तो 545 एमपी है। अब ये जो 545 एमपी है, तो इन 545 एमपी में से क्या होता है, देखो इन 545 एमपी में से अगर हम ऐसे देखें तो जिस पार्टी की गवर्नमेंट बनी है, जैसे 2014 के हिसाब से हम देखें तो 2014 के हिसाब से 282 एमपी बीजेपी के थे, बाकी बचे जो दूसरे एमपी हैं वो तो दूसरी पार्टी के हैं ना, उसमें कांग्रेस भी है, उसमें आम आदमी पार्टी भी है, सभी पार्टीज थी। तो उस सेंस में क्या है, उस सेंस में अब आपको ये ध्यान देना होगा कि उस सेंस में ये जो बचे हुए एमपी हैं, जो गवर्नमेंट में नहीं है, जिनकी पार्टी जीती नहीं है, वो लोग क्या करेंगे, वो लोग बैठ के इनको देखेंगे थोड़ी ना। तो those MPs can ask questions on the working of government. Government तो बीजेपी वालों की है, ठीक, बाकी जो दूसरे बचे हुए एमपी हैं 282 के अलावा, वो एमपी क्या करेंगे, they can ask question on the working of government. वो गवर्नमेंट से सवाल कर सकते हैं। कैसे सवाल करेंगे कि भैया आपने ये पॉलिसी लाए थे, इस पॉलिसी का ये दुष्परिणाम रहा या फिर इस पॉलिसी में ये दिक्कतें हैं, इसका जवाब कौन देगा। आगे चलें तो क्वेश्चन आवर में क्या होता है, question hour question hour is an important way through which the parliament controls the executive. Executives को कंट्रोल करती है। अब अगर हम देखें तो कैसे कंट्रोल करती है, तो जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रहते हैं, they can ask questions on the working of government, government के काम करने के तरीके तरीके पे वो क्वेश्चन उठाएंगे। फिर they can highlight the drawbacks in various policies and programmes. अब पॉलिसीज प्रोग्राम्स आपने स्टार्ट करी बहुत सारी, अब इन पॉलिसीज और प्रोग्राम्स में अगर किसी प्रकार के क्या है, कुछ ड्रॉबैक्स हैं, तो उन ड्रॉबैक्स को हाईलाइट किया जा सकता है। कहां पे हाईलाइट किया जा सकता है, उन ड्रॉबैक्स को हाईलाइट किया जा सकता है पार्लियामेंट में। जैसे आप कभी देखना, ठीक है, क्या देखना कि गवर्नमेंट जब वो पार्लियामेंट जब क्या रहती है, सेशन में रहती है। पार्लियामेंट सेशन में रहने का मतलब जब पार्लियामेंट काम कर रही होती है, जैसे विंटर सेशन होता है, बजट सेशन होता है, तो उसमें क्या होता है कि एमपीज क्या करते हैं, सवाल उठाते हैं। वो ड्रॉबैक्स अगर मान लो गवर्नमेंट किसी चीज पे, जैसे डीमोनेटाइजेशन या फिर कह सकते हैं कि इकोनॉमी अगर अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है, तो ये ड्रॉबैक है एक तरह से देखा जाए गवर्नमेंट का, गवर्नमेंट वो चीज नहीं संभाल पाई, तो वो उस मुद्दे को उठाते हैं पार्लियामेंट में। In various policies in programmes, तो अलग अलग अगर मान लो कोई पॉलिसी प्रोग्राम में भी गड़बड़ है तो उस मुद्दे को उठाया जाता है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के द्वारा, जो अपोजिशन के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रहते हैं, ताकि उस पर क्या हो, डिबेट डिस्कशन हो। अब इन सारी चीजों से आपको एक चीज समझ में आई है कि ये जो भी हो रहा है इससे कंट्रोल हो रही है गवर्नमेंट। गवर्नमेंट को हमेशा डर बना रहेगा। किस चीज का डर बना रहेगा, यार काम करो नहीं तो क्या है, लोग हमारे ऊपर सवाल उठाएंगे, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, जो हमारी पार्टी के नहीं है दूसरे, वो क्या करेंगे, क्वेश्चन करना स्टार्ट कर देंगे। तो इस सेंस में क्या रहता है, हमेशा एक डर बना रहता है। किसके मन में डर बना रहता है, जो गवर्नमेंट है, तो गवर्नमेंट कंट्रोल में रहती है, ठीक है। अब ये हाईलाइट कर रहे हैं ड्रॉबैक्स को, तो उससे एक गाइडेंस भी मिल जाती है ना। मान लो गवर्नमेंट ने तो एक पॉलिसी चालू कर दी, गवर्नमेंट को लग रहा है सब सही लग रहा है, लेकिन किसी दूसरे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने, दूसरी पार्टी के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने उस पॉलिसी को समझा, समझने के बाद में उस मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को ये दिख रहा है कि इसमें ये ड्रॉबैक है, वो ड्रॉबैक जब पार्लियामेंट में बताएगा तो उससे क्या होगा, एक गाइडेंस मिलेगी गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट और इंप्रूव करने की कोशिश करेगी। जैसे एग्जाम्पल, आपने आंसर लिखा, आपको लग रहा है क्या कि आपने बहुत अच्छा आंसर लिखा है, लेकिन आपके फ्रेंड ने क्या किया, आपका आंसर पढ़ने के बाद में उसने कुछ ड्रॉबैक्स थे आंसर में, उसे हाईलाइट कर दिया, तो इससे आपका ही इंप्रूवमेंट होगा ना। वही चीज यहां पे होती है। तो इस तरह से कंट्रोल किया जाता है, गाइड किया जाता है पार्लियामेंट को, किसके द्वारा, मतलब गवर्नमेंट को कंट्रोल किया जाता है, गाइड किया जाता है किसके द्वारा, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के द्वारा। तो हम कह सकते हैं कि पार्लियामेंट एक फंक्शन ये भी परफॉर्म करती है कि parliament controls, guide and inform the government. Clear है? ये सब मिटा देते हैं। अब और आगे देखते हैं, देखो क्या है। तो the opposition party plays a critical role in the healthy functioning of democracy. अब देखो क्या, अगर अपोजिशन पार्टी ना हो, एक मिनट के लिए ऐसा इमेजिन करो कि सारी सीट बीजेपी को मिल गई, सारी सीट मतलब 543 की, 545 पूरी सीट्स पे बीजेपी है। अब अगर कोई अपोजिशन नहीं है, कोई अपोज करने वाला नहीं है, कोई सवाल उठाने वाला नहीं है, जैसे हमने देखा है क्वेश्चन आवर में सवाल कौन उठाएंगे, अपोजिट पार्टी के लोग उठाएंगे सवाल। अब कोई अगर सवाल उठाने वाला नहीं है तो कैसे देश चलेगा बताओ, ठीक है। गवर्नमेंट तो मनमानी करने लगेगी अपनी, गवर्नमेंट अपने हिसाब से चीजें करने लगेगी। तो उस सेंस में क्या है कि अपोजिशन पार्टी भी होना चाहिए, और पार्लियामेंट में अपोजिशन पार्टी होती है तो वो कंट्रोल करती है, गाइड करती है, वो गवर्नमेंट को इन्फॉर्म भी करती है कि गवर्नमेंट को सही तरह से काम करना नहीं करना है, गवर्नमेंट की पॉलिसी सही चल रही नहीं चल रही है, ठीक है। तो opposition party play a critical role in healthy functioning of democracy. Democracy का अगर सही तरह से काम करवाना है आपको तो आपको एक अपोजिशन पार्टी चाहिए, और अपोजिशन पार्टी एक बहुत अच्छा क्रिटिकल रोल, मतलब वो एक क्रिटिक की तरह काम करती है, वो बताती कहां गलती कहां गलती नहीं है, वहां पे टोचती है वो किसको, गवर्नमेंट को, रूलिंग पार्टी को, ताकि अपोजिशन पार्टी क्या कर सके, एक बैलेंस बनाए रखे बनाए रख सके, जिसके चलते जो गवर्नमेंट है, जो रूलिंग पार्टी है, वो डर के संभल के बेहतर तरीके से अपना काम कर सके। तो ये जो सारी चीजें हमने पढ़ी, ठीक है, with this government gets valuable feedbacks, guide हो रहा है, गाइडेंस मिल रही है गवर्नमेंट को, वैल्यूएबल फीडबैक मिलते हैं, and is kept on its toes. Government हमेशा अपने टोज पे रहती है, मतलब गवर्नमेंट चौकन्ना रहती है कि हाँ कभी भी अगर हम कुछ गलत करेंगे तो लोग सवाल उठा सकते हैं, जो दूसरे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है वो सवाल उठा सकते हैं। तो I hope आप रिलेट कर पाए कि पार्लियामेंट जो दूसरा फंक्शन परफॉर्म करती है वो क्या है, to control, guide and inform the government. अब वो कंट्रोल कैसे करती है, गाइड कैसे करती है, इन्फॉर्म कैसे करती है गवर्नमेंट को, तो वो मैंने आपको बताया। और भी चीजें इसमें, ठीक है, और भी चीजें हैं। In the matters regarding finances parliament's approval is crucial for the government. अब देखो क्या है कि गवर्नमेंट के पास में पावर दे दी है तो गवर्नमेंट पैसे को किसी भी तरह से यूज नहीं कर सकती। ऐसे में तो पता लग रहा है गवर्नमेंट पूरी ट्रेजरी खाली कर देगी, देश में पैसा ही नहीं बचेगा। तो गवर्नमेंट जब भी पैसा यूज करना चाहेगी तो उसे क्या चाहिए रहेगा, उसे सपोर्ट चाहिए रहेगा, किसका, पार्लियामेंट का। तो इस, इस चक्कर में क्या बताया गया, जैसे बजट वगैरह पास होता है ना, तो regarding finances parliament's approval is crucial for the government. Parliament का अप्रूवल मिलना चाहिए गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट को पार्लियामेंट की तरफ से हाँ मिलनी चाहिए, और पार्लियामेंट में सभी एमपी रहते हैं तो सभी का आपको क्या चाहिए रहेगा, अप्रूवल चाहिए रहेगा। फिर वो बात अलग है कि मेजोरिटी पार्टी को दिक्कत नहीं जाती है, लेकिन यहां पे आप देखते हैं कि पैसे का भी अगर यूज करना है तो पैसे के टर्म्स में कंट्रोल कौन करता है गवर्नमेंट को, पार्लियामेंट कंट्रोल करती है। पार्लियामेंट अप्रूवल लिखा है ना, पार्लियामेंट अप्रूवल मतलब सारे एमपी जितने भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है सभी का अप्रूवल चाहिए रहता है। तो इस सेंस में वही बताया गया है क्या कि in matters regarding finances parliament approval is crucial. ये हो गया। फिर आते हैं MPs are representative of the people, मतलब जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं वो they are the representative of people, लोगों के द्वारा चुने गए हैं, लोगों को ही दर्शाते हैं वो। तो they plays a central role in controlling, guiding and informing parliament. तो अगर
पार्लियामेंट को कंट्रोल करना है, पार्लियामेंट को इन्फॉर्म करना है, किसी भी तरह का किसी भी चीज पे गाइड करना है, तो उन सारे सेंस में अगर देखें तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट इंपॉर्टेंट होते हैं बहुत ज्यादा, वो इन सारे फंक्शंस को परफॉर्म करते हैं। तो इन शॉर्ट अगर हम समझें कि अगर कंट्रोल करना है गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट को गाइड करना है, गवर्नमेंट को इन्फॉर्म करना है, तो उस सेंस में you are required to have you are required to have the support of member of parliament. आ गया समझ में? ये सारी चीजें हो गई है। तीसरा फंक्शन जो हमने देखा था, मैंने आपको बताया था कि तीसरे फंक्शन को इनडेप्थ पढ़ने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर पूरा का पूरा एक चैप्टर हम पढ़ेंगे। तो जो तीसरा फंक्शन है लॉ मेकिंग का, तो another function of the parliament is making law for the country. Country के लिए कानून बनाना भी एक इंपॉर्टेंट फंक्शन है किसका? पार्लियामेंट का। कैसे परफॉर्म करती है पार्लियामेंट? तो ये लॉ मेकिंग जो प्रोसेस है, आपको अभी इतना ध्यान रखना है कि पार्लियामेंट का, देखो पहला हमने क्या पढ़ा, to select the national government, दूसरा क्या पढ़ा, to control, guide and inform the government, तीसरा फंक्शन क्या है, लॉ मेकिंग। अब ये तीन फंक्शन आपको आंसर में लिखना है, ठीक है। लॉ मेकिंग जो है तो कानून बनाना, अभी के लिए इतना समझ लो। क्यों? क्योंकि इसको पूरा चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं। नेक्स्ट चैप्टर जो है तो next chapter is all about this only, तो पूरा का पूरा हम पढ़ेंगे अच्छे से, क्लियर है। तो ये तीनों फंक्शंस हमने आपको बता दिए। अब अब इसी के साथ देखें तो हम चैप्टर के लगभग लगभग एंड पे आ गए। हमारा लास्ट टॉपिक बचा है कि हमने पार्लियामेंट समझ ली, सारी चीजें समझ ली। अब पार्लियामेंट में जो एमपी जाते हैं तो ये कौन होते हैं और कौन होना चाहिए, उस चीज के ऊपर हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम चैप्टर का लास्ट टॉपिक पढ़ेंगे थ्योरी पार्ट पर। मतलब अभी तक हमने चैप्टर जो स्टार्ट किया था हमारा, कौन सा चैप्टर था? class 8 Civics का chapter why do we need a parliament. तो पार्लियामेंट के अलग अलग डायमेंशंस को समझा हमने, पार्लियामेंट में रिप्रेजेंटेटिव्स वाला जो एक कह सकते हैं नोशन था उससे समझा, पार्लियामेंट के फंक्शंस को समझा, लोकसभा को समझा, राज्यसभा को समझा, सारी चीजों को समझ लिया है। अब हम क्या पढ़ने वाले हैं? अब हम ये पढ़ेंगे who are the people in parliament. सवाल ये आता है कि जो लोग हैं पार्लियामेंट में वो कौन होते हैं और कौन होना चाहिए, उस चीज पे भी हम कुछ डिस्कशन करेंगे। लास्ट टॉपिक है थ्योरी पार्ट पर। इस टॉपिक के बाद में हम क्या करेंगे, एक और वीडियो में डिस्कस करेंगे कुछ क्वेश्चन आंसर्स। मतलब चैप्टर हमारा थ्योरी पार्ट पर यहां कंप्लीट हो जाएगा, फिर कुछ क्वेश्चन आंसर्स डिस्कस करना बचेंगे जिन्हें हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो अब स्टार्ट करते हैं हम। देखिए अगर यहां से स्टार्ट करें तो parliament represent the nation. Parliament का मतलब क्या है, वो नेशन को एक तरह से रिप्रेजेंट कर रही है कि आपको अगर देश को देखना है, देश का रिप्रेजेंटेशन देखना है तो आप पार्लियामेंट को देख लो। क्यों? क्योंकि पार्लियामेंट में वही north eastern north eastern state से भी एक एमपी बैठा है, उसी पार्लियामेंट में एक गुजरात से भी एमपी बैठे हैं, उसी पार्लियामेंट में अगर देखा जाए तो केरला तमिलनाडु से भी एमपी बैठे हैं और उसी पार्लियामेंट में जम्मू कश्मीर से भी एमपी बैठे हैं।
तो पार्लियामेंट क्या दर्शाती है? पार्लियामेंट पूरे के पूरे देश को दर्शाती है, चारों कोने को दर्शाती है, सारे कल्चर दर्शाती है, सारे रीजन्स को दर्शाती है पार्लियामेंट। तो इस सेंस में parliament represent the nation. Parliament जो होती है तो हमारे देश को क्या कर रही है? रिप्रेजेंट कर रही है। मानते हो इस चीज को? ठीक है। अब क्या होता है, people from various background participate in the parliament. तो अब हम देखते हैं जब पार्लियामेंट हमारे देश को रिप्रेजेंट कर रही है तो अलग-अलग देश के अलग-अलग कोनों से, अलग-अलग बैकग्राउंड से लोग आते हैं और पार्लियामेंट में पार्टिसिपेट करते हैं। मतलब जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं तो वो रूरल एरिया से भी होते हैं, रीजनल पार्टीज से भी होते हैं। जैसे कि एग्जांपल देता हूं कि मान लो नेशनल गवर्नमेंट बीजेपी पार्टी की बन गई, लेकिन तमिलनाडु में किसी और पार्टी का दबदबा है या फिर मान लो किसी और पार्टी को लोग सपोर्ट करते हैं, तो उस पार्टी के एमपी भी बैठेंगे पार्लियामेंट में, तो गवर्नमेंट चाहे बीजेपी की हो, और उस पार्टी के लोग क्या करेंगे, फिर हमने देखा था to control, guide and inform the government, तो वो गवर्नमेंट के ऊपर एक तरह से प्रेशर बना सकते हैं, गवर्नमेंट से सवाल पूछ सकते हैं। तो पार्लियामेंट में हर सेक्शन का हम रिप्रेजेंटेशन देखते हैं, रूरल एरिया से भी, रीजनल पार्टीज जो एक रीजन की पार्टी होती है, नेशनल पार्टी नहीं होती, सिर्फ वहीं तक सीमित रहती है, तो ऐसी रीजनल पार्टीज भी होती है। तो ये सारी पार्टीज पार्लियामेंट में क्या करती है, अपने आइडियाज को, अपनी वैल्यूज को एक्सप्रेस करती है। मानते हो इस चीज को? तो वही चीज यहां पे हुई। फिर क्या होता है, फिर there have been increase in political participation from Dalit and backward classes. और ये इसी नोशन को अगर हम ध्यान में रखें कि अलग-अलग बैकग्राउंड से लोग पार्लियामेंट में पार्टिसिपेट करने आते हैं, तो, uh, there has been observed a increase in the participation of various peoples from Dalit and backward classes. ठीक है, तो दलित जो होते हैं, अभी हम पढ़ेंगे और इस चीज को आपने सेवंथ क्लास में वैसे पढ़ के भी आए हो, दलित मतलब जो लोअर कास्ट के लोग होते हैं वो अपने आप को रिप्रेजेंट इस टर्म से करते हैं, दलित मींस ब्रोकन। ध्यान है चैप्टर वन सेवंथ क्लास में पढ़ा था आपने। तो उस तरह से क्या है यहां पर, उस तरह से यही चीजें बताई गई है कि पार्लियामेंट में हर सेक्शन से इंसान आता है। ठीक है, अब हर सेक्शन से आता है तो रिप्रेजेंटेशन जो पहले कभी बैकवर्ड क्लासेस कंसीडर किया जाता था, जैसे दलित को बैकवर्ड कंसीडर किया जाता था, तो वहां से भी लोग आते हैं, वहां से भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट देखने को मिलते हैं और वो अपनी आ, कह सकते हैं अपने सेक्शन का, अपनी कंट्री के उस रीजन का क्या करते हैं, रिप्रेजेंटेशन करते हैं पार्लियामेंट में। Therefore, to ensure that communities that have been historically marginalized, तो इसी चीज को इंश्योर करने के लिए कि जो लोग पहले, जिन लोगों को प्रताड़ित किया जाता था, जिन लोगों को पहले मार्जिनलाइज थे, historically those who were marginalized, जिनको क्या करके रखा था, सोसाइटी से बाहर मार्जिन्स पे बिठा के रखा था, तो अब उन लोगों का भी रिप्रेजेंटेशन हो पार्लियामेंट में। तो इस चीज को इंश्योर करने के लिए हमारे यहाँ क्या होता है, to ensure that to ensure that communities that have been historically marginalized are given adequate representation, उन्हें भी एक एडुकेट रिप्रेजेंटेशन मिले। किन्हें? जिन लोगों को पहले क्या करके रखा था, मार्जिनलाइज करके रखा था, इसीलिए रिजर्वेशन दिया जाता है। रिजर्वेशन कहां दिया जाता है? तो जैसे जॉब्स में, स्कूल्स में रिजर्वेशन दिया जाता है, वैसे ही क्या होता है, वैसे ही रिजर्वेशन होता है कहां पे, पार्लियामेंट में भी, कि पार्लियामेंट में इतने एमपी की जो सीट्स हैं, मतलब इतने एमपी जो होंगे तो शेड्यूल्ड कास्ट के होंगे, इतने एमपी जो होंगे तो वो शेड्यूल्ड ट्राइब के होंगे। तो इस तरह से क्या कर दिया जाता है, कोटा फिक्स कर दिया जाता है कि पूरी पार्लियामेंट कितने की है, 545, तो 545 में से उन्होंने बोल दिया कि इतने एमपी जो है वो, देखो दर्शा ही देते ना आपको, ये देखो, ये रिजर्वेशन का बता रहे हैं कि टोटल सीट्स जैसे अगर सीट्स में डिवाइड करें तो 543 होती, प्लस टू एंग्लो इंडियंस का, तो हम 545 इन जनरल बोलते हैं। अब ये जो 543 सीट्स हैं तो इसमें बोलते हैं कि जनरल की कितनी सीट होगी, जनरल की सीट होगी, आ, ये 2004 का डेटा बता रहा हूं, डेटा चेंज होता रहता है, ठीक है। तो जनरल की होगी 423, 423 सीट्स किसकी होगी, जनरल कैटेगरी की होगी। शेड्यूल कास्ट की कितनी होगी, 79, शेड्यूल ट्राइब की कितनी होगी, 41। तो जैसे ग्रीन कलर अगर आपको दिख रहा है तो ग्रीन कलर में जो जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज ग्रीन कलर में हाईलाइट कर दी गई है, मतलब यहां की सीट पे कौन इलेक्शन लड़ेगा, एक शेड्यूल ट्राइब का कैंडिडेट, मतलब यहां से जो भी एमपी बनेगा वो शेड्यूल कास्ट का होना चाहिए। फिर जैसे ब्लू कलर देखोगे तो ब्लू कलर, ब्लू कलर में जो रिजर्व किया है तो यहां से क्या बोल दिया, ब्लू कलर में बोल दिया कि यहां से जो भी चुनाव लड़ेगा वो कौन होना चाहिए, वो शेड्यूल कास्ट का इंसान होना चाहिए। मतलब यहां से जो एमपी इलेक्ट होके आएगा इस कॉन्स्टिट्यूएंसी से, जैसे ये ब्लू है, ये ब्लू है, ये ब्लू है, इधर भी ब्लू है, ठीक है, तो यहां से जो भी एमपी इलेक्ट होके आएगा वो शेड्यूल कास्ट का होना चाहिए। फिर जैसे जो पिंक पिंक कलर में दिख रहा है पूरा, ठीक है, अजीब सा कलर है, पिंक है, कौन सा आप समझ लीजिए, तो वो कौन सा होना चाहिए, वो जनरल कैटेगरी का होना चाहिए। तो इस तरह से रिजर्वेशन दे दिया गया है ताकि क्या हो, रिजर्वेशन क्यों दिया गया है, ताकि जो कैटेगरीज जैसे to ensure that communities that have been historically marginalised, ठीक है, जिन लोगों को हिस्टोरिकली क्या किया गया था, मार्जिनलाइज किया गया था, जिन कम्युनिटीज को पीछे छोड़ दिया गया था, उन कम्युनिटीज को भी क्या मिले, एक एडुकेट रिप्रेजेंटेशन मिले, ठीक है, एक प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन मिले, इसलिए रिजर्वेशन लाया गया। तो अब हमने क्या देखा कि who are the people in parliament, तो सभी सेक्शन से होते हैं और इन्हें इंश्योर करने के लिए, इनका रिप्रेजेंटेशन इंश्योर करने के लिए रिजर्वेशन ला दिया गया। लेकिन एक सेक्शन को तो भूल गए आप, कौन सा सेक्शन वो है, दी हाफ। दी हाफ मतलब क्या है, जैसे जिस तरह से देश में सिर्फ मेल नहीं होते, हाफ है वो, हाफ कौन होती है, फीमेल होती है ना, तो the another half is being not adequately represented in the parliament. अगर आप पार्लियामेंट में देखोगे तो 10% एमपी जो होते हैं वो वुमेन होती है, 12% एमपी जो होती है वो वुमेन होती है बस। तो पूरी पार्लियामेंट में वुमेन का रिप्रेजेंटेशन तो बहुत कम होता है, लेकिन देश में देखा जाए तो उनका कंट्रीब्यूशन तो 50% है, 50% वुमेन होती है। तो similarly there there has be has been, ठीक है, यहाँ पे बीन आएगा, there has been demand, there has been demand for the reservation of seats for women, ठीक। तो यहाँ पे कंटिन्यूअसली इस चीज की डिमांड है क्या कि विमेन का भी रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए। किस सेंस में होना चाहिए, जैसे आपने शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब के लिए रिप्रेजेंट सीट्स रिजर्व कर दी, तो वैसे विमेन के लिए भी सीट्स रिजर्व होना चाहिए, उन्हें भी क्या मिलना चाहिए, एडुकेट रिप्रेजेंटेशन मिलना चाहिए पार्लियामेंट में। तो डिमांड है यहाँ पे, डिमांड क्यों है तो वो भी मैं आपको बता दूं। डिमांड इसलिए due to the low low presentation, representation है, ठीक है, दो मिस्टेक निकल गई, तो low representation due to the low representation of women MPs, ठीक है, जो महिलाएं हैं तो जितने भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं तो उन मेंबर ऑफ पार्लियामेंट में क्या है, मेजोरिटी में कौन होता है, उन मेंबर ऑफ पार्लियामेंट में अधिकतर मेजोरिटी में मेल होते हैं। तो वुमेन का जो रिप्रेजेंटेशन है वो क्या है, लो है, वेरी लो है। तो उस लो रिप्रेजेंटेशन के चलते क्या, अगर आपको महिलाओं का रिप्रेजेंटेशन ठीक ठाक इंश्योर करना है तो उसके लिए ये डिमांड की जाती है कि जैसे रिजर्वेशन शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के लिए करा है, जैसे हमने देखा ना ये रिजर्व कर दी शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब के लिए, तो ऐसे ही रिजर्वेशन किसके लिए किया जाना चाहिए, सीट्स का, कॉन्स्टिट्यूएंसीज का रिजर्वेशन वुमेन के लिए भी किया जाना चाहिए, ठीक है ना। Similarly there has been demand for the reservation of seats for women. क्यों? तो कारण यही है, due to very low representation of women MPs in parliament and to make parliament truly representative, और पार्लियामेंट को सही टर्म्स में, सही सेंस में रिप्रेजेंटेटिव बनाने के लिए इस चीज की डिमांड उठ रही है। आगे समझ में? तो यही सारा सब कुछ हमने किस चीज में पढ़ा, who are the people in parliament. अब क्या होता है, अब हमारा चैप्टर कंप्लीट होता है। किस पार्ट पर? थ्योरी पार्ट पर। एक वीडियो में हम और डिस्कस करेंगे क्या, एक वीडियो में हम और डिस्कस करेंगे कुछ क्वेश्चन आंसर्स के, मतलब कौन से क्वेश्चन आंसर्स या फिर what are the various types of questions which can be asked from this chapter, तो जिसे हम एक वीडियो में और डिस्कस करने वाले हैं। अब आपका फेवरेट पार्ट एंजॉय कीजिए, ठीक है। तो चैप्टर कंप्लीट हो गया हमारा। अब इसी के साथ साथ में एक और वीडियो बनाएंगे क्वेश्चन आंसर वाला, थ्योरी पार्ट पे कंप्लीट हो गया। आई होप आप लोगों को सारी चीजें समझ में आई हैं। किसी प्रकार की कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चैप्टर कंप्लीट होता है यहाँ पे, चैप्टर कंप्लीटेड। इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnet brains dot com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnet brains डॉट कॉम पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnet brains dot com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन आंसर्स के साथ। Thank you, thank you very much.